किन दिग्गजों की किस्मत ई वी एम में बंद होने वाली है। इनमें शामिल हैं गांधीनगर से अमित शाह, मैनपुरी से डिंपल यादव, बहरामपुर से अधीर रंजन चौधरी।
महाराष्ट्र के बारामती में आज शरद पवार की विरासत की अग्नि परीक्षा है। सुप्रिया सुले वर्सेस सुनेत्रा पवार है। दिग्विजय सिंह राजगढ़ से हैं, विदिशा से शिवराज सिंह चौहान हैं।
कुछ और दिग्गजों के नाम भी देख लीजिए। ज्योतिरादित्य सिंधिया रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग नारायण राणे, राजकोट से पुरुषोत्तम रूपाला, पोरबंदर से डॉक्टर मनसुख मांडविया।
आज की वोटिंग कई मायनों में अहम है। क्या खास है इसमें, आइए आपको बताते हैं। बारह राज्यों के तिरानवे सीटों पर वोटिंग तीसरे चरण में। मोदी सरकार के दस मंत्री मैदान में। अमित शाह, प्रहलाद जोशी, पुरुषोत्तम रूपाला की सीट पर वोटिंग होनी है। ज्योतिरादित्य सिंधिया, मनसुख मांडविया की सीट पर भी वोटिंग होगी। कई वी वी I P की किस्मत का फैसला आज तय हो जाएगा। अमित शाह की सीट गांधीनगर में वोटिंग, चार पूर्व मुख्यमंत्रियों की सीटों पर भी वोटिंग है। बारामती में शरद पवार की अग्नि परीक्षा है। बारामती में ननद सुप्रिया और वर्सेस भाभी सुनेत्रा पवार है।
आज यू पी की दस हाई प्रोफाइल सीटों पर वोटिंग है। इनके नाम भी आपको बता देते हैं। आगरा, फिरोजाबाद, हाथरस, फतेहपुर सीकरी, मैनपुरी, एटा, संभल, बरेली, आंवला, बदायूं।
हम आपको इन सभी दस लोकसभा सीटों पर वोटिंग की हर तस्वीर दिखाएंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे महाराष्ट्र के पेठ से तृप्ति पासनीस, भोपाल से अभिनव उपाध्याय, आगरा से नितिन उपाध्याय, जो हमें आगरा, मैनपुरी, फतेहपुर सीकरी का हाल बताएंगे। हमारे साथ हाथरस से जुड़ रहे हैं विनय माथुर, तो बरेली से हमारे संवाददाता अनु मिश्रा भी जुड़ रहे हैं, जो बरेली, बदायूं और आंवला में वोटिंग का हाल बताएंगे।
तो सबसे पहले हम चलते हैं तृप्ति के पास, जो कि इस वक्त पेण में मौजूद है। तृप्ति, आज कई दिग्गज मैदान में हैं, तो सियासी पारा तो जाहिर तौर पर गर्म है, लेकिन आज मौसम का पारा भी बहुत गर्म है। किस तरह का हाल है वहां पर और कितना उत्साह देखने को मिल रहा है वोटर्स में?
मुक्ता जी, मैं अभी पेण में हूँ, जहाँ पे पेण रायगढ़ में आता है। यहाँ पे आज अड़तीस डिग्री टेम्परेचर है। सबसे बड़ी बात, पेण ये आदिवासी पाड़ा के लिए बहुत ही फेमस है, जिसमें आदिवासी लोगों का वोट सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना गया है। अभी तक पेण में केवल और केवल सात परसेंट ही वोटिंग हो चुकी है, फिर भी लोग धूप में घर से बाहर निकल रहे हैं। सबसे बड़ी बात, अभी रत्नागिरी सिंधुदुर्ग में नारायण राणे जी ने वोट डाला है, उनके विरोध में विनायक राउत है, तो उनका वोट भी वहां पे बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। आज तीसरे चरण के लिए सबकी नजरें महाराष्ट्र पे टिकी हुई है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे बहुत ज्यादा भीड़ लग रही है। ये सब आदिवासी लोग हैं जो वोट डालने के लिए है, बुजुर्ग से लेकर यंग जनरेशन।
तृप्ति तृप्ति ये बताइए, पिछले दो बार के वोट्स में कहा जा रहा था कि वोटिंग परसेंटेज कम हो रहा है और तमाम जो चुनाव आयोग है और सरकार, तमाम लोग अपील भी कर रहे हैं, क्या इस बार तीसरी बार कुछ फर्क दिख रहा है पहले से या वैसा ही हाल है?
अभी तक तो सात परसेंट ही वोट हो चुका है। लोगों को अपील की है, लेकिन कितने लोग बाहर निकलेंगे ये अभी तक पता नहीं है। पेण में रायगढ़, रामवाड़ी और सावरसई ये बहुत महत्वपूर्ण जगह है, जहाँ पे अभी आंबेघर में जहाँ पे मैं खड़ी हूँ वहाँ पे छह पॉइंट चार दो परसेंट ही वोट हो चुका है। अभी देखते हैं, लोगों को बाहर निकल के लिए सरकार ने बोला है, कल से बहुत ज्यादा यहाँ पे चुनाव के लिए इलेक्शन से बहुत लोगों ने घोषणाएं दी है, लेकिन अभी देखते हैं कि कितने लोग बाहर आते हैं।
तृप्ति, आप जहां पर मौजूद हैं इस वक्त पेंट में, वहां पर एन सी पी के सुनील तटकरे और शिवसेना के बड़े नेता आनंद गीते आमने सामने हैं। क्या लग रहा है, किस तरह का माहौल है और लोगों से अगर आपने बातचीत की हो तो किस तरह के इक्वेशंस बनते दिख रहे हैं?
सुनील तटकरे वर्सेस अनंत गीते ये बहुत महत्वपूर्ण लड़त है। वैसे ही सुनील तटकरे पहले भी ये आ चुके हैं, तो लग रहा है कि सुनील तटकरे की, क्योंकि पहले भी अदिति तटकरे यहाँ से काम कर चुकी है, लोगों का बहुत ज्यादा विश्वास सुनील तटकरे जी पे है। वैसे भी अनंत गीते उन्होंने भी बहुत काम किया है। बोल नहीं सकता एग्जैक्टली क्या हो सकता है, लेकिन ये बहुत ही आमने सामने वाली बहुत ही घमासान लड़त होने वाली है।
तृप्ति, अगर महाराष्ट्र की बात करें तो आज सबसे इंपॉर्टेंट सीट जिस पे सबकी नजर है वो है बारामती की, भाभी वर्सेस ननद, पवार वर्सेस पवार। अगर आप देखिए सबसे बड़े कंफ्यूजन वाला स्टेट हो गया है महाराष्ट्र इस वक्त, जहां दो दो एन सी पी, दो दो शिवसेना और मल्टीपल क्रॉसओवर्स, मिलिंद देवरा से लेकर अशोक चौहान तक। वोटर्स ना केवल कंफ्यूज हैं बल्कि परेशान भी हैं। तो दो राउंड की वोटिंग के बाद आपको क्या लग रहा है, कुछ पिक्चर क्लियर होती दिख रही है?
बारामती ये सबसे बहुत बड़ा अभी यहाँ पे चुनाव का क्षेत्र माना जा चुका है, वो हो भी गया है क्योंकि वहीं ननंद और भाभी आमने सामने हैं। शरद पवार जी को कल से डॉक्टर ने विश्रांति लेने के लिए बोला था, तो इसकी वजह से अब वो प्रचार नहीं कर पा रहे हैं। वही सुनेत्रा पवार जी ने बहुत ज्यादा मायने में प्रचार किया है और कल रोहित पवार जी ने जो आंसू उनके जो निकल चुके हैं उसका कुछ प्रभाव हो सकता है, लेकिन उसमें ही सबसे बड़ी बात सुनेत्रा पवार जी को बहुत ज्यादा महायुति का जो सपोर्ट है उसकी वजह से सुनेत्रा पवार भी आ सकती है, या सुप्रिया सुले का उनका जो बारामती का काम है उसकी वजह से वो भी आ सकती है। तो ये बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण लड़त मानी जाती है, सबकी नजरें उसी न, उसी एक चुनाव पे टिकी हुई है।
बिल्कुल, क्योंकि दोनों पवार का गढ़ है। इस बार ये भी बड़ी परीक्षा होगी शिवेंद्र की, कौन आ, किसका पलड़ा भारी होता है। खैर इस पे हम लोग अभी चर्चा करेंगे, लेकिन आपको दिखा देते हैं, जैसा तृप्ति ने कहा कि शरद पवार की तबीयत ठीक नहीं है, उनको निकलने के लिए मना किया गया, लेकिन फिर भी वो निकले और उन्होंने वोट डाला। आपको तस्वीरें दिखाते हैं।
तो शिवेंद्र, जैसा कि आप देख सकते हैं इस बार ननद भाभी आमने सामने, हालांकि एक बड़ी खास बात यह है कि अभी तक उन्होंने उन्होंने अपनी मर्यादाएं नहीं लांगी हैं। दूसरी बात, पवार वर्सेस पवार, दोनों ही पवार का गढ़ है, चाचा भतीजे आमने सामने हैं, किस तरह के इक्वेशंस बनते हैं ये देखने वाली बात, क्योंकि दोनों के लिए ये बड़ा महत्वपूर्ण है किसका पलड़ा भारी होता है।
देखिए, ये ये तो बात अलग है कि राजनीति में जब विरोध में खड़े होते हैं तो हर तरीके का जो भी साम दाम दंड भेद इस्तेमाल होता है, लेकिन ये एक ऐसा उदाहरण देखने को मिल रहा है कि हैं ज़रूर करीबी रिश्तेदार और साथ में लड़ भी रहे हैं एक दूसरे के विरोध में, लेकिन न भाषा के मर्यादा पार की, न कोई ऐसे आरोप लगाए जिससे कि बाद में एक दूसरे को फेस करने में दिक्कत हो।
बिल्कुल।
अब राजनीति की मजबूरी भी कई बार होती है कि जब उनको पता है कि सीट दोनों तरफ से जो जो लोग खड़े हो रहे हैं यही महत्वपूर्ण है, यही पावरफुल हैं, तो दोनों पार्टीज़ की तरफ से जो टिकट दिए गए हैं ये सोच समझ के दिए गए हैं। बेशक इसमें वोट बटेंगे भी, क्योंकि बहुत से ऐसे वोट हो सकते हैं जो किसी एक के ही नहीं हो, दोनों लोगों के हों, लेकिन अब यही तो देखने की बात है कि इन दो में फिर किसको चुन, चुना जाता है, और ये बहुत ही चौंकाने वाला भी नतीजा हो सकता है और बहुत ही हैरान करने वाला भी हो सकता है।
तो चलिए अब हम लोग महाराष्ट्र के बाद रुख करते हैं मध्य प्रदेश का, जहां पर सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि शिवराज सिंह चौहान ने भी वोट डाला है। सबसे पहले वो तस्वीरें आपको दिखाते हैं, उसके बाद हम बातचीत करेंगे अपने वहां पर सहयोगी अभिनव उपाध्याय से।
लोकतंत्र के महाउत्सव में मैंने भाग लिया है, अपना वोट डाला है। वोट लोकतंत्र की आत्मा है, लोकतंत्र के प्रति निष्ठा का प्रतीक, और इसलिए हर भाई बहन बेटे बेटी को वोट जरूर डालना चाहिए। आज मैंने भी मताधिकार का प्रयोग किया है। देश में ही मध्य प्रदेश है, पार्टी ने जो भूमिका दी है उसको निभाऊंगा। लोकतंत्र के प्रति विश्वास, निष्ठा और नरेंद्र मोदी जी के प्रति भक्ति का भाव लोकतंत्र की आत्मा है, लोकतंत्र के प्राण है, और सभी भाई बहनों से मेरा।
तो आप ये देख सकते हैं वोटिंग की तस्वीरें, किस तरह से शिवराज सिंह चौहान पहुंचे अपनी पत्नी के साथ और उन्होंने वहां पर वोट डाला। और आपने सुना क्या कुछ कहना है शिवराज सिंह चौहान का, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। तो इस पर ज़्यादा बातचीत के लिए हम चलते हैं अपने सहयोगी अभिनव उपाध्याय के पास। अभिनव, हमने देखा शिवराज सिंह चौहान ने भी वोट डाला, वही बॉडी लैंग्वेज, वही तरीका, वही लहजा, क्या किस तरह का माहौल है वहां पर?
थोड़ा बिल्कुल ही अलग अंदाज में चुनाव इस बार यहाँ पर लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। वैसे तो इस चुनाव के मद्देनजर राजा भी सड़कों पर है, महाराजा भी सड़कों पर है और मामा भी सड़कों पर है, लेकिन राजा और महाराजा जहां अपनी जीत को सुनिश्चित करने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, चुनाव में है, तो वही मामा यानी कि शिवराज सिंह चौहान जो है, शुरुआत में इन्होंने कहा था पांच लाख पार। जब से मुख्यमंत्री पद से हटाए गए हैं शिवराज सिंह चौहान दिसंबर दो हज़ार तेईस के बाद से, तब से कुछ ना कुछ नया करने की, कुछ ना कुछ साबित करने की कोशिश में शिवराज सिंह चौहान दिखाई दे रहे हैं।
लोकसभा की यदि मैं बात करूं तो शुरुआती दिनों में ये इनके आसपास के लोग नारा दे रहे थे पांच लाख पार का। शिवराज जी से मेरी बात भी हुई थी, मैंने उनसे कहा भी था कि शिवराज जी क्या है पांच लाख पार, तो बोले मैं नहीं कह रहा हूँ, जनता कह रही, जनता मुझे इस बार पांच लाख से अधिक वोटों से जितवाना चाहती है। लेकिन परसों चुनाव प्रचार की समाप्ति के वक्त पर जो अंतिम भाषण शिवराज सिंह चौहान ने दिया, उसमें उन्होंने अपनी जनता से कहा कि देखिए अब नई जिम्मेदारी के लिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ, मेरी विदाई यहाँ से होने वाली है और विदाई कुछ ऐसी आप लोग दीजिए जिसे पूरा देश याद रखे। यानी कि इस बार शिवराज सिंह चौहान देश के सामने, दुनिया के सामने और या यूं कह ले भाजपा के शीर्ष नेतृत्व के सामने भी ये बताना चाहते हैं, ये दिखाना चाहते हैं कि मध्य प्रदेश के अंदर का सबसे बड़ा नेता यदि कोई है, सबसे बड़ा जीत का अंतर यदि किसी का है तो वो शिवराज सिंह चौहान का है। जाहिर तौर पर जनता की पहली पसंद आज भी शिवराज सिंह चौहान बनी हुई है।
हैं आपसे अभिनव अभिनव आपसे एक चीज़ जानना चाहते हैं। शिवराज सिंह चौहान पहले शुरुआत में बहुत नाराज़ थे, अपने घर से सरकारी आवास से जब गए तो फिर अपने घर पे भी बहुत सारी इन्होंने बातें कही। उसके बाद माना जा रहा था कि शायद भाजपा से मोह भंग हो जाए, कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं। फिर उनको टिकट भी देर से दिया गया और उनको मुख्यमंत्री पद से भी हटा दिया गया था, मतलब उनको मौका नहीं दिया गया। तो ये जो दूरी तय की है इतने दिनों में, फिर बाद में टिकट मिला और बार बार वो मोदी की बात भी करते हैं, ये दूरी केवल बयानों में दिखती है या फिर क्षेत्र में आपको दिखाई दी है कि वाकई वो लग करके कर रहे हैं और किसी भी तरीके से चाहते हैं कि बीजेपी के ज़्यादा से ज़्यादा सीटें वहां आएँ?
देखिए शिवेंद्र, यहाँ पर मैं जो देख पा रहा हूँ पिछले सवा महीने से शिवराज सिंह चौहान पे यदि हम गौर करें तो अधिकांश वक्त उन्होंने विदिशा लोकसभा क्षेत्र में गुजारा है। वही शिवेंद्र, यदि हम चार महीने पांच महीने पहले विधानसभा की बात करते हैं तो आपको याद होगा एक सौ पैंसठ से ज्यादा चुनावी सभाओं को संबोधित किया था शिवराज सिंह चौहान ने, अलग अलग विधानसभाओं में दौरा किया था। बुधनी जो उनकी विधानसभा है वहां सिर्फ नामांकन फॉर्म भरने के लिए गए थे, बाकी पूरा वक्त जो दूसरी विधानसभा है, कुल दो सौ तीस विधानसभा है, उनमें से एक सौ पैंसठ के आसपास विधानसभा में शिवराज सिंह चौहान ने दौरा किया था। साफ तौर पर यह दिखाई दे रहा था कि वो खुद की जीत के लिए नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी की जीत के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन वहीं यदि हम लोकसभा में देखते हैं तो शिवराज सिंह काफी हद तक सीमित दिखाई दे रहे हैं। अधिकांश फोकस जो है उनका, मूल फोकस जो है वो विदिशा पर दिखाई दे रहा है। हाँ, उनसे यदि पूछा जाए, मैंने भी उनसे सवाल किया था कि शिवराज जी आप तो पूरे प्रदेश का जिम्मा है, देश का जिम्मा है, तो उनका ये कहना है कि भाई पार्टी ने मुझे भेजा था, साउथ भी गया हूं मैं, दस स्टेट का मैंने दौरा किया है। लेकिन पिछला जो महीना, जो बहुत महत्वपूर्ण महीना था, उस महीने में शिवराज सिंह चौहान को जिस तरह से दूसरी लोकसभा क्षेत्रों पर सक्रिय दिखाई देना था, वैसे शिवराज सिंह चौहान दिखाई नहीं दिए। मुख्यमंत्री मोहन यादव हालांकि तमाम लोकसभा क्षेत्रों में घूम रहे हैं, लेकिन शिवराज सिंह चौहान का पूरा फोकस जो है विदिशा लो विदिशा लोकसभा क्षेत्र पर है। अपनी जीत को लेकर पूरी तरह सुनिश्चित है सुनिश्चित है शिवराज सिंह चौहान, लेकिन अपने जीत के अंतर को इतना बड़ा करना चाहते हैं। अंदर खाने की यदि हम बात
अभिनव अभी अभिनव अभी लगता है कसक बाकी है, क्योंकि जिस तरह से वो कर रहे हैं जाहिर सी बात है कि उसका नतीजा भी आने वाले चुनाव के नतीजों में दिखाई देगा और ये बीजेपी के लिए बहुत खास भी हो सकता है। तो फिलहाल जो ये माहौल है ये मध्य प्रदेश का है, जो कि अभिनव उपाध्याय बता रहे हैं। मुक्ता,
बिल्कुल, अब मध्य प्रदेश के बाद अब हम रुख करते हैं उत्तर प्रदेश का, जहां पर अस्सी में से दस सीटों पर चुनाव है और जिसमें ज्यादातर सीटों पर सपा का वर्चस्व माना जाता है। लेकिन अगर आप दो हज़ार उन्नीस की बात करिए तो दस में से आठ सीटों पर बीजेपी का कब्जा है। लेकिन शिवेंद्र, अब इस बार जो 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 सीटों पर चुनाव है वहां पर अगर आप देखें तो यादवों का की साख भी दांव पर लगी हुई है।
देखिए, यादवों का जो पिछले दूसरे चरण का मतदान था उसमें भी यादवों वाली बेल्ट में हुआ था और ये भी इसमें भी यादवों वाली बात है। लेकिन सबसे ज़्यादा बीजेपी के लिए जो चुनौती है वो राजपूतों को लेकर के है। इसीलिए आप हाल के दिनों में देखेंगे तो तीसरे चरण के चुनाव से ठीक पहले उन्होंने दो कदम बहुत महत्वपूर्ण उठाए। एक तो जो श्रीकला रेड्डी थी, जो धनंजय की पत्नी है, उनको बिठाने के लिए जो पीछे से कवायद की गई, बसपा ने उनका टिकट कैंसिल कर दिया क्योंकि वहां पर जौनपुर में कृपाशंकर सिंह लड़ रहे थे और उनको लग रहा था कि वो कमजोर पड़ रहे हैं।
जी
वो अमित शाह ने पूरा मोर्चा संभाला और वहां पर आखिरकार उनको उस तरह की सफलता मिली। दूसरा, जो वहां पर राजा भैया, रघुराज प्रताप सिंह राजा भैया कहे जाते हैं प्रतापगढ़ से, वो उनको भी मैनेज करने का काम किया क्योंकि उससे पहले रघुराज प्रताप सिंह कई बार कोशिश कर चुके थे कि बीजेपी में शायद उनको कुछ जगह मिल जाए या आगे के कोई क्वेश्चन हो सके। लेकिन अमित शाह ने जब मोर्चा संभाला तो बेंगलुरु में जाकर मुलाकात की ताकि एक वो जो सीट फंस सकती थी जो ठाकुर होने की वजह से, उसको भी संभाला जा सके। तो ये जो कदम कदम पर बीजेपी कर रही है, वो एक तो उसकी ये स्ट्रेटजी कि भाई किसी भी तरीके से जो राजपूत नाराज हैं उत्तर प्रदेश के तमाम बेल्ट्स में उनको मैनेज किया जाए। दूसरे, क्योंकि उनको पता है यादवों में बहुत ज़्यादा सेंस शायद ना लगा पाएँ क्योंकि समाजवादी पार्टी का गढ़ भी है और पारंपरिक सीटें भी बहुत सारी इसमें रही हैं। तो अभी जो इक्वेशन है कि एक एक सीट को भी बीजेपी इस तरीके से कर रही है, तो मुकाबला बड़ा रोमांचक होने वाला है।
शिवेंद्र, अभी हम इस चर्चा को यहाँ पर रोकते हैं और आगरा ले चलते हैं, जहां पर केंद्रीय मंत्री एस पी एस बघेल ने भी वोट डाला है। दिखाते हैं आपको वो तस्वीरें भी।
अस्सी सीटें जीतने का भी दावा करते हैं।
चरण का आज मतदान हो रहा है, यूपी की दस सीटों पर भी वोट डाले जा रहे हैं।
अब ये जनता जनार्दन पर है कि जनता उनके दावे को कितना सही साबित करती है, इंडिया गठबंधन जीतता है या फिर nda.
आगरा से जो बीजेपी कैंडिडेट हैं प्रोफेसर एस पी सिंह बघेल साहब हमारे साथ हैं। सर, क्या देख रहे हैं, परीक्षा की घड़ी है, पांच साल गेंद आपके हाथ में होती है, आज जनता के पाले में।
Professor S P Singh Baghel की आवाज से अपने साथी राहुल शान के साथ विजय बघेल, सी न्यूज़, आगरा।
दसों दिशाओं से संदेश आ रहे हैं, भाजपा जीत रही है और मैं जो देख रहा हूँ वो खिलता हुआ कमल देख रहा हूँ, उसके अलावा कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा।
संदेशा।
हम्म आप हमेशा ही कहते हैं कि जब जो शांति काल में पसीना बहाना बहाता है, युद्ध काल में खून नहीं बहाना होता। तो जो लगातार पांच साल आपकी जो पीपल टू पीपल जो पॉलिटिक्स रही है, इसलिए कि आप कॉन्फिडेंट हैं?
हाँ बिल्कुल, देखो विकास एक ऐसी चीज है जिसको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने का सर्टिफिकेट कभी आज तक जनता ने नहीं दिया है।
हम्म
आप जसवंत नगर चले जाओ तो वहाँ भी लोग कहेंगे कि मुलायम सिंह ने क्या किया है, रायबरेली अमेठी चले जाओ तो विकास एक संपूर्ण सौ प्रतिशत का सर्टिफिकेट किसी को नहीं मिलता, लेकिन डेमोक्रेसी में man to man and people to people contact जरूर रहना चाहिए। ये मैं कुछ एहसान नहीं करता हूँ, ये मेरी भूख है, मेरा पैशन है, मेरा जुनून है कि लोकसभा क्षेत्र जाए बिना मुझे नींद नहीं आती।
सर, ठेठ पश्चिम से लेकर अब ब्रज और सेंट्रल यूपी की तरफ इलेक्शन बढ़ रहा है, तो क्या देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन को किस तरह से, क्या चुनौती मान रहे हैं?
नहीं, इंडिया गठबंधन जो है जिसमें ममता जी हैं, जिसमें लालू जी हैं, ना तो उनका उत्तर प्रदेश में कोई एडमायरर है ना उनका वोटर है।
हम्म
मैं एक बड़े दिल से बात कह दूं, कि अगर सपा बसपा गठबंधन होता तो चिंता का विषय होता। बहन जी के उस गठबंधन।
तो अब हम चलते हैं अपने संवाददाता विनय माथुर के पास, जो इस वक्त हाथरस से जुड़ रहे हैं। विनय, किस तरह का माहौल है, किस तरह का उत्साह देखा जा रहा है वोटर्स में?
देखिए मुक्ता, मैं आपको बता दूं कि मैं फिलहाल जो है हाथरस लोकसभा में मौजूद हूं और हाथरस लोकसभा जो है ये उन्नीस लाख तीस हजार मतदाता है यहाँ कुल। यानी कि अगर फिलहाल की मैं बात करूं तो मैं लोकसभा हाथरस के गांव मिर्जा चांदपुर में मौजूद हूं और यहाँ ग्रामीणों के द्वारा मतदान का बहिष्कार किया गया है। यानी कि ग्रामीणों का कहना यह है कि यहाँ जो मुख्य मार्ग है वो करीब चौदह किलोमीटर का मार्ग है और चौदह किलोमीटर का मार्ग बिल्कुल खराब हो रखा है। यानी कि यहाँ बारह साल से कोई जनप्रतिनिधि झांकने तक नहीं आया और लोगों की जो नाराजगी है वो साफ तौर पर है। तस्वीरें अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये तस्वीरें हैं इस गाँव की। साफ तौर पर यहाँ एक पोस्टर लगा रखा है कि रोड नहीं तो वोट नहीं। यानी कि करीब एक दर्जन से अधिक यहाँ गांव है जहां लोगों ने इस तरह के पोस्टर चस्पा कर रखे हैं और पोस्टर चस्पा करने के साथ ही लोगों का कहना साफ तौर पर यह है कि जब तक यहाँ रोड नहीं बनाया जाएगा तब तक किसी भी तरह का यहाँ मतदान नहीं, नहीं किया जाएगा। यानी कि अभी करीब चार चार गांव में यहाँ सर्वे मैं करके आया हूँ। चार गांव के लोगों का कहना यह है कि वहां केवल सुबह सात बजे से लेकर और दस साढ़े दस बजे तक दो या तीन के नाम के वोट पड़े हैं। यानी उसमें कोई मत, कोई और वो मतदाता भी है जिनमें कि वहां तैनात अधिकारियों की ड्यूटी लगी हुई है, उन मतदाताओं के द्वारा भी जो है वहां मतदान किया गया है। बात अगर यहाँ मतदाताओं की करें तो मतदाताओं का जो रोष है वो साफ तौर पर देखा जा रहा है। लोग इतने नाराज है कि यहाँ जनप्रतिनिधियों का इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ बस जनप्रतिनिधि आए और हम ये लोग अपने तरीके से उनका भव्य स्वागत करें। जी मुक्ता।
जी, आ, रोड नहीं तो वोट नहीं, जैसा आपने बताया, बहिष्कार किया है ग्रामीणों ने, तो क्या कोई नेता आया नहीं उन्हें आ, इस बात के लिए कन्विंस करने के लिए कि वो बाहर निकले और वोट दें? इस बार बड़ा डिफरेंट सा सिनेरियो है शिवेंद्र। पहले होता था कि नेताजी लोग खुद आते थे और लेकर जाते थे वोट दिलवाने के लिए, लेकिन इस बार क्या किसी को?
देखिए, इस बार बहुत बदला हुआ माहौल है और इसका नतीजा ये है कि जो वोटिंग परसेंटेज है दो फेजेस में कम देखा गया। पहले ये भी होता था कि जो पार्टी के तमाम लोग हैं उन पार्टी के संगठन के, चाहे बीजेपी का संघ हो चाहे कांग्रेस का काडर हो या फिर बसपा या समाजवादी पार्टी के लोग हों, वो जाते थे, पर्चियां देते थे, लोगों को बुला के ले जाते थे।
जी
लोग सड़कों पर ग्रुप्स में दिखते थे कि एक साथ वोट डालने जा रहे हैं, समझ जाते थे लोग कि किस पार्टी के सपोर्टर होंगे। लेकिन इस बार ना वो उत्साह दिख रहा है और ना ही वो लोगों में ललक दिख रही है, कार्यकर्ताओं में भी। तो ये एक बड़ा अलग सा इशारा करता है कि शायद लोग इस चुनाव की प्रक्रिया को लेकर खुश नहीं है या वोट टिकट सिलेक्शन को लेकर के खुश नहीं है, या फिर लोग मान बैठे हैं कि नतीजा तो हमें जो समझ में आ रहा है वही होगा। तो इसीलिए वो चाहते हैं कि जिस दिन वोटिंग है उस दिन शांति से बैठें।
जी
लेकिन ये लोकतंत्र के लिए बहुत अच्छी बात नहीं है क्योंकि।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा कि लोकतंत्र के लिए बेहद चिंताजनक बात है, क्योंकि जिस तरह से वोटिंग परसेंटेज बढ़ नहीं रहा है, चुनाव आयोग लगातार दावे कर रहा है कि अब अगले चरण में बढ़ेगा, लेकिन इस तरह के कुछ भी चीज़ दिखाई नहीं दे रही है। अब आपको दिखाते हैं कि जिन लोगों ने बहिष्कार किया है उनका क्या कहना है इस पूरी चीज़ के बारे में।
वर्ष दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण का मतदान हो रहा है। फिलहाल मैं लोकसभा हाथरस के गांव थाना अकराबाद के गांव धौराई में मौजूद हूं। धौराई में यहां ग्रामीणों ने साफ तौर पर पूर्ण रूप से मतदान का बहिष्कार किया है। फिलहाल मैं स्थिति आपको दिखाना चाहूंगा। ये पुलिस बल के जो जवान हैं वो तैनात हैं यहाँ पर और जवानों के साथ यहाँ लगातार जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो तैनात है। ये बूथ है, सामने बूथ देख सकते हैं कि बूथों पर किस तरीके से सन्नाटा पसरा हुआ है और यहाँ ग्रामीण जो है बिल्कुल भी वोट डालने की स्थिति में नहीं है। बातचीत करने के लिए फिलहाल यहाँ जो तैनात अधिकारी हैं जिनको जिम्मेदारियां दी गई हैं, बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। आखिर क्या ऐसी स्थिति है, देखिए तस्वीरों में पहले दिखाना चाहूंगा। बिल्कुल मतदान केंद्रों में सन्नाटा पसरा हुआ है, कोई भी यहाँ जो वोटर हैं वोट करने नहीं आ पा रहे हैं। बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है, बताइए क्या नाम है आपका? अच्छा प्रताप जी, कौन सा बूथ है ये, कहाँ तैनाती है आपकी?
ये जो बूथ संख्या सैंतीस है और ये धोराई गांव में, उच्च प्राथमिक विद्यालय धोराई में, ये छर्रा में आता है, छर्रा में आता है, हाथरस है।
हम्म हम्म लोकसभा कौन सी है? ये बताइए कारण क्या है, यहाँ मतदान हो रहा है या नहीं हो रहा है?
कारण तो मुझे ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो विकास संबंधी कुछ समस्या है, लोकल विकास संबंधी समस्या है, सड़क नहीं बना, ये सड़क नहीं बनी है और कल हम आए थे तो रोड तो बहुत ख़राब है ही।
हम्म हम्म
और भी इनकी जो विकास संबंधी समस्या है, जो जनप्रतिनिधि है वो काम नहीं किया उन्होंने, लोगों का कहना है जो मैंने चर्चा सुनी है।
ये बताइए क्या वजह है
वजह कुछ नहीं है, हमारे मतदान इस वजह से नहीं हो रहा है। हमारे गांव गोपी से लेके बिलावली मोड़ तक रोड नहीं बना है, दस साल हो गई। इतने मजबूर हैं कि यहाँ पे रास्ता चलने में दिक्कत आ रही है बहुत ज्यादा, पैदल भी नहीं निकला जा रहा है इस रोड पे बरसात के मौसम में। बरसात के मौसम अभी तुम देखो, अभी आप गाड़ी लेके आए हो, क्या हो रहा है यहाँ पे, क्या नहीं हो रहा है।
भैया इधर आओ जरा, जो मतदाता है वो इधर आ जाइए, जो वोट डालने वाले लोग हैं
सारे मतदाता खड़े हुए हैं,
यहाँ पे बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ
इधर।
सारे सारे मतदाता खड़े हुए हैं।
रही है हमारे लिए।
ये ये रोड नहीं तो वोट नहीं, रोड है तो वोट है, क्लियर ये सिद्धांत है बिल्कुल।
तो वोट नहीं,
कब से कब से रास्ता खराब है?
दस साल हो गई।
ये रास्ता बारह साल के करीब हो गए, बारह साल के करीब हो गई है, ठीक है।
ये जब से बीजेपी सरकार आई है,
रोड है तो वोट है और रोड नहीं तो वोट नहीं।
कुल कितने मतदाता होंगे यहाँ पे?
यहाँ पे बारह बारह सौ की पोलिंग है यहाँ पे मतदाताओं की।
बारह तेरह सौ मतदान है हमारा,
तो सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया है, नौ बज रहे हैं अभी, नौ बजे तक अंदर बता
कोई नहीं गया तो कोई नहीं गया ना, रोड की वजह से नहीं जा रहे हैं ना, रोड की वजह से नहीं जा रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रही है बिल्कुल।
कोई नहीं जाएगा यहाँ पे। गोपी तक जाओ,
इधर इधर आइए भाई साहब, इधर आइए
बारह साल के समथिंग हो गए।
अच्छा बारह, ये बताइए क्या मूल रूप से यहाँ क्या ऐसे मुद्दे बने हुए हैं जिनकी वजह से चुनाव बहिष्कार किया जा रहा है, क्या ऐसे मुद्दे?
रोड की वजह से ही है, केवल रोड का ही है और कोई नहीं।
तो अभी आपने हाथरस का हाल देखा, हमें हम आपको लोकतंत्र की हर तस्वीर दिखा रहे हैं, किस जगह पर लोगों का क्या कहना है। अब हम हाथरस के बाद चलते हैं बरेली, जहां पर अनूप मिश्रा हैं हमारे संवाददाता, उनसे जानते हैं वहां का हाल। अनूप, हाथरस का हमने सुना ग्रामीणों ने बहिष्कार किया, उनका कहना है रोड नहीं तो वोट नहीं। बरेली में किस तरह का हाल है?
देखिए, अगर बरेली की बात की जाए तो बरेली में भी हालात कुछ अच्छे नहीं है। जो वोटिंग परसेंटेज है वो लगातार कम हो रहा है। लोग वोट डालने के लिए कम निकल रहे हैं। हालांकि चुनाव आयोग ने बहुत सारी कोशिश की थी कि लोग अधिक से अधिक वोट डालें, लेकिन ऐसा नजारा देखने को कम मिल रहा। और जैसी तस्वीरें हाथरस से आई है वैसी हालात बरेली में भी है कुछ। यहाँ परसाखेड़ा गौटिया गांव है जहाँ आजादी के बाद से आज तक सड़क नहीं बनी, वहां के लोगों ने भी बहिष्कार कर दिया है क्योंकि रोड नहीं वोट नहीं। तो इस तरीके की तमाम चीजें सामने आ रही है। प्रशासन ने इस ओर पहले ध्यान नहीं दिया। लगातार वो लोग कह रहे थे कि अगर रोड नहीं बनेगी तो हम वोट नहीं देंगे और इस तरीके की चीजें, क्योंकि कहीं ना कहीं जब वोट नहीं पड़ता है तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी सरकार की और जिला प्रशासन की पड़ती है। तो फिलहाल अगर बरेली की बात की जाए तो बरेली में ये स्थिति है। अब वहीं अगर राजनीतिक समीकरण की बात की जाए तो बरेली में भारतीय जनता पार्टी का गढ़ कहलाता है। संतोष गंगवार जी आठ बार से सांसद रहे, लेकिन इस बार वो इस बार प्रत्याशी नहीं है। उनकी जगह पे पूर्व मंत्री सतपाल गंगवार को टिकट दिया गया है। वो पीलीभीत लोकसभा के निवासी हैं और बहेड़ी में रहते हैं और उसके बाद अब उनको यहाँ से प्रत्याशी बनाया गया है। तो वहीं दूसरी ओर समाजवादी पार्टी ने पूर्व सांसद जो प्रवीण सिंह गैरन है उनको प्रत्याशी बनाया है। तो यहाँ आमने सामने का मुकाबला है सीधे सीधे, क्योंकि तीसरा मुकाबला यहाँ तीसरा प्रत्याशी नहीं है। जो बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी था उनका पर्चा खारिज हो गया था। तो जो सीधा सीधा मुकाबला है, कांटे की टक्कर बताई जा रही है भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी में। क्योंकि अभी तक जो समीकरण हुआ करते थे, पहले ये कहा जाता था सिलेक्शन होना इलेक्शन नहीं, लेकिन पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है यहाँ पर इलेक्शन हो रहा है। और यही हालात कुछ आंवला के हैं, क्योंकि आंवला में भी लोगों के तमाम मौर्य बिरादरी नाराज है, ब्राह्मण नाराज है, क्षत्रिय नाराज है। वहां से सांसद धर्मेंद्र कश्यप भी तीसरी बार चुनाव के मैदान में है, तो समाजवादी पार्टी ने नीरज मौर्य को वहां पर उतारा है। तो ऐसी ही हालात अगर हम बदायूं की कहें तो बदायूं में शिवपाल के बेटे आदित्य लड़ रहे हैं। तो ये सभी बरेली मंडल की ये सीटें हैं। पहले चरण में यहाँ पे पीलीभीत में चुनाव हो चुका है, शाहजहांपुर में चौथे चरण में चुनाव होना है। तो बरेली मंडल जो कि भारतीय जनता पार्टी का गढ़ कहलाता है, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं कांटे की टक्कर सभी पांचों सीटों पर देखने को मिल रही है। और ये तो चार जून को पता चलेगा कि जनता किसको अपना सांसद बनाती है।
जी, तो जैसे आपने बताया कि आठ बार के बीजेपी के सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री संतोष गंगवार का टिकट कट गया, तो क्या आ, उसका भी कुछ असर दिख रहा है वहां पर? आपको लगता है कि बीजेपी उनके बिना यहां पर जीत दर्ज कर पाएगी?
देखिए, मतलब लगातार उनकी नाराजगी भी देखने को मिल रही है। वो कहीं भी चुनाव प्रचार को नहीं गए, अपने जगह से उन्होंने एक भी बार ये नहीं कहा कि छत्रपाल गंगवार जी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी बनाए गए हैं, उनको जिताइए। वो मंच से ये तो जरूर कहते दिखे कि दस बीस सेकंड के भाषण में कि अब की बार आप सब लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट दीजिएगा, चार सौ पार की बात कीजिएगा, लेकिन छत्रपाल गंगवार का उन्होंने एक भी बार नाम नहीं लिया। दरअसल जिस तरीके से उनका टिकट काटा गया तो उनके साथ कहीं ना कहीं उनका उत्पीड़न किया गया। होली वाले दिन जब टिकट काटा गया, उनका कहना था कि दबी जुबान में कि अगर आपको टिकट नहीं देना था तो पहले से बता देते। उनसे कहा गया कार्यालय खोलिए, उनको पूरा आश्वासन था कि वो उनको टिकट मिलेगा, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला। उनका कहना है जब हेमा मालिनी को टिकट दे दिया गया, वो तो मुझसे बड़ी है, तो मुझे टिकट क्यों नहीं दिया गया। तो कहीं ना कहीं उनके अंदर वो टीस है, वो नाराजगी है, और यही कारण है कि वो चुनाव प्रचार में कहीं दिखाई नहीं दिए।
आप क्योंकि इस तरह की नाराजगी कई और जगहों से भी देखने को मिली जहां पुराने लोगों का टिकट काटा गया, कई बार के सांसद रहे हैं लोग, उनको काटा गया। एक बहुत इंपॉर्टेंट सीट है वहां आपके पूरे मंडल में, वो है बदायूं की, जहां आखिरी मौके पर समाजवादी पार्टी ने एक बदलाव किया, शिवपाल यादव के बेटे को वहां से टिकट दे दिया। शिवपाल यादव के बेटे बहुत सीजन पॉलिटिशियन नहीं रहे हैं, लेकिन पिता की लेगेसी उनके साथ है। क्या आपको लगता है वहां किस तरह का चुनावी मुकाबला है शिवपाल यादव के बेटे और भारतीय जनता पार्टी के बीच?
देखिए, आपको बताएं कि ये एक तरह से शिवपाल ने अपने बेटे को लॉन्च किया है, उनका राजनीतिक कैरियर की उनकी शुरुआत है, तो इसलिए उन्होंने तन मन धन तीनों प्रयास कर रहे हैं, लगातार लगे हुए हैं। अखिलेश यादव ने कई वहां पे जनसभाएं की, रोड शो किया। इसके अलावा अगर भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए तो उन्होंने भी कोई कोई कसर नहीं छोड़ी है। ज्यादातर सभी जितने भी पांचों विधानसभाएं हैं उनमें सभी विधानसभाओं में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रैलियां की हैं, डिप्टी सी एम वहां पहुंचे हैं, उत्तराखंड के सी एम वहां पहुंचे, उन्होंने रोड शो किया है। क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी है वो दिग्विजय सिंह साक्ष्य है, काफी साफ सुथरी छवि है, बरेली के निवासी, बरेली में वो प्रोफेसर है इंटर कॉलेज में। इसके अलावा दातागंज विधानसभा जो पड़ती है बदायूं लोकसभा की, वहां उनका पैतृक घर है, वहां पर तो वहां के रहने वाले हैं। तो अब हालांकि दो लोग।
अनूप, बदायूं जी।
शिवेंद्र शिवेंद्र यहाँ हम रुकते हैं, एक तस्वीर आपको दिखाते हैं किस तरह से हम लगातार अपील कर रहे हैं, सभी लगातार अपील कर रहे हैं कि जाइए, निकलिए घर से, वोट दीजिए। अभी आप देखिए एक दिव्यांग जो कि अपने अधिकार का उपयोग करने के लिए इतनी मुश्किल अवस्था में भी वो वोट देने पहुंच रहा है और अपने मन के उम्मीदवार को चुनने के लिए वो वहां तक पहुंचा है। आप देख सकते हैं गर्मी है, गर्मी सभी के लिए है, लेकिन फिर भी अपने अधिकारों का उपयोग करने के लिए ये दिव्यांग आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से वोट डालने पहुंचा है। एक बुजुर्ग महिला आपको दिख रही है जो व्हील चेयर में जा रही हैं वोट डालने के लिए। महिलाएं बड़ी संख्या में दिख रही हैं। और हम आपको सीधा लिए चलते हैं आगरा नितिन उपाध्याय के पास और उनसे थोड़ा मैनपुरी के बारे में जानते हैं कि मैनपुरी में किस तरह का हाल है। नितिन, आप मेरी आवाज सुन सकते हैं?
देखिए बिल्कुल, देखिए मैनपुरी समाजवादी पार्टी का मजबूत गढ़ है और जिस तरीके से आपको पता होगा कि दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जब मुलायम सिंह यादव का निधन हुआ, उसके बाद करीब दो महीने के भीतर वहां जिस तरह से उपचुनाव हुए और बीजेपी ने पूरा एडी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन फिर भी पौने तीन लाख वोट से डिंपल, जनरल इलेक्शन है, कोई बाई इलेक्शन नहीं है, लेकिन फिर भी आ, ये जो लड़ाई है आ, पूरी तरह से कहा जाए वो डिंपल यादव यानी समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी वर्सेस जयवीर सिंह जो उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं, पर्यटन मंत्री हैं और मैनपुरी सदर से हैं। और जिस तरह से एक बार भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी के इस मजबूत दुर्ग को ढहाना चाहती है, छीनना चाहती है। और देखिए अगर साल दो हज़ार उन्नीस की बात की जाए तो ब्रज क्षेत्र, पूरे उत्तर प्रदेश को बीजेपी ने छह क्षेत्रों में बांटा है। ब्रज क्षेत्र की एकमात्र सीट ऐसी थी मैनपुरी जो भारतीय जनता पार्टी उसको नहीं छीन पाई थी और इस बार बीजेपी की कोशिश है कि मैनपुरी में भी कमल खिलाया जाए। वहीं दूसरी तरफ डिंपल यादव समाजवादी पार्टी के जो मुखिया हैं अखिलेश यादव, उनका जो होम ग्राउंड, इस बार जो मैनपुरी की लड़ाई है वो जबरदस्त दिलचस्प है और जिस तरह का वहां जो सोशल इक्वेशन है, तो ऐसे में ये लड़ाई भारतीय जनता पार्टी के लिए आसान नहीं है।
डिंपल यादव लगातार मुलायम सिंह यादव नेताजी के नाम पर वहां वोट मांगती रही हैं। और इसके साथ ही अगर बात की जाए फिरोजाबाद की, आगरा और फतेहपुर सीकरी, आगरा कमिश्नरी की, आगरा मंडल की ये चार लोकसभा सीट है। फिरोजाबाद में भी लड़ाई इस समय भारतीय जनता पार्टी के ठाकुर विश्वजीत वर्सेस रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय सिंह के बीच है और वहां भी द्विपक्षीय मुकाबला काफी ज्यादा। इसमें समी से जब शिवपाल सिंह यादव की जो प्रसपा से जो खुद वो चुनाव मैदान उतरे थे और अक्षय और शिवपाल की फाइट मानी जा रही थी और ऐसे में बीजेपी ने डमी कैंडिडेट चंद्रसेन यादव को उतारा था, लेकिन वो अट्ठाईस हजार वोटों से जीत गए थे। तो इस बार भी अगर बात की जाए फिरोजाबाद की तो जबरदस्त कांटे की लड़ाई है और एक महीने से ज्यादा वक्त से, दो महीने से ज्यादा वक्त से अक्षय यादव वहां प्रचार कर रहे थे और नॉमिनेशन की आखिरी डेट से कुछ दिन पहले वहां भारतीय जनता पार्टी ने आखिरी में प्रत्याशी उतारा है। तो इसलिए ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को के प्रत्याशी को चुनाव प्रचार में कम समय मिला है। तो ऐसे में फिरोजाबाद सीट
नितिन, आपसे एक जानकारी लेना चाहेंगे कि उस पूरे इलाके में, उस पूरी बेल्ट बेल्ट में जो चार लोकसभा सीटें हैं उसमें समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच ही टक्कर दिखती है, क्योंकि जो आप मैनपुरी सीट की बात कर रहे थे वहाँ छत्तीस साल से समाजवादी पार्टी का कब्जा है और वहाँ पर जो बीजेपी की तरफ से कैंडिडेट है, भले ही वो साफ सुथरी छवि हो, लेकिन उनके लिए आसान नहीं होगा। दूसरी तरफ रामगोपाल यादव अपने बेटे के लिए लगे हुए हैं, आप ही के मंडल में वो इलाका आता है। तो इन दोनों जगहों पर क्या आप ऐसा देखते हैं कि बीजेपी ने कोई नई रणनीति, स्ट्रेटजी अपनाई हो, क्योंकि हर जगह हर सीट के हिसाब से बीजेपी ने अलग रणनीति का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, क्योंकि उनको चार सौ पार जाना है।
देखिए, बिल्कुल देखिए, जिस तरह से अगर मैनपुरी कहा जाए, भारतीय जनता पार्टी की कमजोर एक नस रही है, लगातार बार वहां से सांसद रहे तेज प्रताप यादव, बाई इलेक्शन में वहां से सांसद रहे, धर्मेंद्र यादव मैनपुरी से इलेक्शन उन्होंने सांसदी का जीता और अब वहां से डिंपल यादव बाई इलेक्शन और इस बार फिर से वहां चुनावी मैदान में। भारतीय जनता पार्टी की पूरी कोशिश है कि समाजवादी पार्टी की, जिसको नर्सरी कहा जाता है मैनपुरी, जिसमें इटावा जिले की जसवंत नगर जो विधानसभा भी आती है, उस पूरे इलाके को जीता जाए, कि उस उस लोकसभा में जीता जाए। पिछले बार साल दो हजार उन्नीस में मुलायम सिंह यादव सबसे कम मार्जिन से तिरानवे हजार वोटों से वहां से जीते थे और ये कहा जा रहा था कि कि मुलायम सिंह यादव का इतने कम वोटों से जीतना ही एक तरह से उनकी हार है। हालांकि वो जीते, एक वोट से जीत भी जीत होती है, लेकिन उपचुनाव हुए, भारतीय जनता पार्टी ने एडी चोटी का जोर लगा दिया, पूरी टॉप कमांडर भारतीय जनता पार्टी ने अपने वहां फील्ड कर दिए, लेकिन फिर भी उपचुनाव में मुलायम सिंह यादव की डेथ के बाद एक सहानुभूति का वोट मिला और करीब पौने तीन लाख वोट से उन्होंने बीजेपी कैंडिडेट को हरा दिया। इस बार भी बीजेपी की कोशिश है, जयवीर सिंह को चुनावी मैदान में उतारा है। जयवीर सिंह मैनपुरी सदर से विधायक हैं और वहां दूसरा भोगांव से उन रामनरेश अग्निहोत्री जो योगी वन में कैबिनेट मंत्री रहे थे आबकारी, वो भी वहां से एम एल ए हैं। इसके साथ ही करहल से खुद, तो चार सीटें मैनपुरी में आती हैं और पांचवी जसवंत।
नितिन नितिन, भाजपा जो राम मंदिर का मुद्दा भुनाना चाहती है, आपको क्या लग रहा है उसका कितना असर दिख रहा है? क्योंकि इस बार जैसा कि दिख रहा है कि भाजपा राम मंदिर के मुद्दे को भुनाकर यहाँ की सीट पर कब्जा करना चाहती है, खासतौर पर अगर हम मैनपुरी की बात करें तो राम भक्तों पर गोली चलाने वाले वर्सेस राम मंदिर बनवाने वाले, तो क्या इसका कुछ असर दिख रहा है वहां पर?
देखिए, राम मंदिर एक भावनात्मक मुद्दा है, वोटों के लिए खासकर हिंदुत्व की जो लकीर है उसको और गाढ़ा करता है। लेकिन अब सवाल ये है कि जिस तरह से विपक्ष ने, इंडी गठबंधन ने कई सारी चीजें, मुद्दे छेड़े हैं, जिसमें ये कहा जा रहा है कि चार सौ पार अगर भारतीय जनता पार्टी को सीटें मिलती हैं चार सौ सीटों से ज्यादा, तो वो संविधान बदल देंगे। तो कहीं ना कहीं शंका भी हम कर पा रहे हैं अंडर करंट कि S C S T O B C वर्ग में इस बात को लेकर शंका है कि कहीं बीजेपी को एक्सट्रीम पावर, एक्सट्रीम मेजोरिटी मिल जाएगी तो क्या वो रिजर्वेशन को क्वैश कर देंगे। ये तमाम चीजें चल रही हैं। अब ये वोटिंग टर्नआउट में कितनी बदलती है या बीजेपी के पक्ष में विपक्ष में, ये सारी चीजें चार जून को इसके नतीजे सामने आएंगे। तो कुल मिला के इस बार अग्निवीर योजना, इसको लेकर भी नाराजगी है, लेकिन राम मंदिर है या भ्रष्टाचार पर करारा प्रहार है, पब्लिक इस पर भी बात कर रही है। इसके साथ ही जिस तरह से मजबूत प्रदेश में योगी सरकार है तो जो संगठन है भारतीय जनता पार्टी को, वो उसको बैकअप दे रहा है। लेकिन इस बार का जो इलेक्शन है उसको फील करते हैं तो ना बदलाव की कोई सुनामी है, ना पक्ष में कोई लहर है। ये जो इलेक्शन है ये दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार चौदह से थोड़ा इतर नजर आ रहा है, थोड़ा डिफर नजर आ रहा है। कई सारी सीटें अगर बात की जाए फतेहपुर सीकरी, आगरा की फतेहपुर सीकरी सीट पर बात की जाए तो जो राष्ट्रीय किसान भारतीय जनता किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजकुमार चाहर हैं, उनके मुकाबले एक फौजी बाबा यानी जो रामनाथ सिकरवार, जिनको स्थानीय भाषा में फौजी बाबा के नाम से जाना जाता है और वो रिटायर्ड आर्मी पर्सन है, जबरदस्त उनके खिलाफ लामबंदी नजर आ रही है। पूरी फतेहपुर सीकरी सीट पर कास्ट बैरियर टूटते नजर आ रहे हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि अगर रामनाथ, अगर कांग्रेस को अगर कहीं से सबसे ज्यादा उम्मीद है तो रायबरेली के बाद सबसे ज्यादा उम्मीद आगरा की जो देहाती लोकसभा
अब जैसे अभी आपने फतेहपुर सीकरी की बात की नितिन, तो राजकुमार चाहर और चौधरी बाबूलाल की आपसी लड़ाई में क्या आपको लग रहा है कि बीजेपी की यहाँ सीट थोड़ी फंस गई है?
नजर आ रहा है। फतेहपुर सीकरी सीट पर लड़ाई त्रिकोणीय नजर आ रही है। जो फतेहपुर सीकरी से जो बीजेपी कैंडिडेट हैं, वर्तमान में सांसद हैं, उनको ही एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी मैदान में उतारा है। लेकिन जो रामनाथ सिकरवार हैं, इंडिया इंडी गठबंधन के प्रत्याशी हैं, लेकिन वो दो, दो हजार बाईस में खैरागढ़ से उन्होंने सिक्सटी फाइव थाउजेंड वोट पाए थे, जब कांग्रेस का कोई जनाधार नहीं है, कोई संगठनात्मक पक्ष में जबरदस्त टर्नआउट देखने को मिल रहा है, जबरदस्त वोटिंग मिल रही है, क्योंकि सुबह से ही लगातार अलग अलग बूथों से, अलग अलग गांव के लोगों से, ग्रामीण इलाका है पूरा, हम लगातार बात कर रहे हैं। उसके पीछे की जो वजह है वो है कि पांच साल राजकुमार चाहर का नदारद होना, उनका नजर नहीं आना। इसके साथ ही बीजेपी की गुटबाजी आगरा सदर सीट, जहां से एस पी सिंह बघेल चुनाव लड़ रहे हैं, यहाँ नजर नहीं आती और यहाँ बहुत कंफर्टेबल स्थिति में है। लेकिन फतेहपुर सीकरी में स्थिति जबरदस्त है और भारतीय जनता पार्टी भी इसको अंडरलाइन कर रही है, इसको एस्टिमेट कर रही है कि फतेहपुर सीकरी में उनके लिए पूरी तरह ऑल is well नहीं है। यही वजह है कि वहां तीन तीन बार मुख्यमंत्री और इसके साथ ही शहर में प्रधानमंत्री की सभा, उसी फतेहपुर सीकरी लोकसभा में रा, राजनाथ सिंह की सभा, दोनों डिप्टी सी एम और अलग अलग जाति क्षत्रप के बड़े जो बी जे पी के लीडर्स हैं उनकी भी वहां सभा कंडक्ट कराई गई है। और बार बार ये कहा गया, राजकुमार चाहर ने कई बार माफी मांगी है, लगातार वो पब्लिक से कह रहे हैं कि जो गलतियां हुई हैं मुझे माफ किया जाए, मैं अगली बार ज्यादा आपके लिए अवेलेबल रहूंगा। पब्लिक का कहना है कि डेवलपमेंट एक तरफ है, लेकिन जनता के सुख दुख में जो सांसद के नाते जो सहभागिता नहीं रही है, इस बात को लेकर नाराजगी है। वहीं दूसरी तरफ रामनाथ सिकरवार कांग्रेस के प्रत्याशी जरूर हैं, लेकिन उनके साथ सभी जातियों का वोट नजर आ रहा है और बी जे पी के राष्ट्रवाद के मुकाबले Ramnath Sikarwar ex army person है, हमेशा आर्मी की।
चलिए अब हम यू पी से रुख करते हैं गुजरात का, जहां पर वहां पर भी अगर आप कहिए तो कुछ ऑल is well नहीं नजर आ रहा है। अब आपको दिखाते हैं वहां पर किस तरह का हाल है और किस तरह से वोटिंग अपील की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, आपको सुनवाते हैं।
आज तीसरे चरण का मतदान है। मैं देशवासियों को विशेष रूप से आग्रह करूंगा कि लोकतंत्र में मतदान ये सामान्य दान नहीं है। हमारे देश में दान का एक महात्म्य है और उसी भाव से देशवासी ज्यादा से ज्यादा मतदान करें। आज तीसरे चरण का मतदान है। अभी और करीब करीब तीन सप्ताह चुनाव अभियान चलेगा। चार मतदान के दौर आगे भी हैं। मेरा गुजरात में मतदार के नाते यही एक जगह है जहां मैं रेगुलर मतदान करता हूं और अमित भाई यहां से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। मैं कल रात को ही आंध्र से आया हूं, अभी गुजरात में हूं, मध्य प्रदेश जाना है, महाराष्ट्र जाना है, फिर तेलंगाना जाना है। तो इतने कम समय में मैं ज्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं गुजरात के मतदाताओं को भी और देश के मतदाताओं का भी हृदय से आभार व्यक्त करता हूं जो उत्साह उमंग से मतदान में हिस्सा लेते हैं। भाई गर्मी में।
तो शिवेंद्र, प्रधानमंत्री जी को तो काफी जगह जाना है, तो चलिए अब हम लोग भी थोड़ा गुजरात का रुख कर लेते हैं। गुजरात में आपको क्या लग रहा है, ऑल is well?
देखिए, ऑल is well तो नहीं है क्योंकि आ, तीसरे चरण में अगर देखा जाए तो छब्बीस सीटें हैं वहाँ पे और सबसे ज़्यादा इसी स्टेट की आ, जो सीटें हैं जिन पर चुनाव है और वहाँ पर जो आ, साख दांव पे है सबसे बड़ी से, तो जो चुनौती है या कह लीजिए सबसे बड़ा जो चेहरा है वहाँ पर वो अमित शाह का ही है। और ऐसे में जो बीजेपी के लिए वहाँ से कोई एक उदाहरण पेश करना और वहाँ से सीटें ज़्यादा से ज़्यादा निकालना बहुत ज़रूरी है। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वोटिंग करने के दौरान जब बात कर रहे हैं तो भी वो गुजरात के अलग से बात कर रहे हैं और ये भी बता रहे हैं लगातार हम यहाँ से आ रहे हैं, और गुजरात ही वो जगह है जहाँ से प्रधानमंत्री का सफ़र शुरू हुआ था, तो हर लिहाज से गुजरात स्टेट पूरा ज़रूरी है।
जी,
लेकिन वहाँ पर जो अंदरूनी कलह चल रही है या नाराज़गी आपस में जो टिकट जिनके कट गए उन लोगों के बीच में या फिर पार्टी के और तमाम दूसरे धड़ों के बीच में है, वो सबसे बड़ी चुनौती बीजेपी के लिए होने वाली है। और शायद विपक्ष इसका फ़ायदा उठाएगा। कई जगह इसी स्ट्रेटजी के तहत उन लोगों ने सीटें भी निर्धारित की हैं और ये सीटें जो भी हैं उनमें कई ऐसी सीटें हैं जो पिछले बार चुनाव में कुछ कुछ अंतर भी कम था, जो कि पहले माना जा रहा था कि ज़्यादा अंतर से जीते जाएंगी, और उसी को ध्यान में रखते हुए दोनों तरफ से जो कैंडिडेट्स उतारे गए हैं वो बहुत कुछ उलटफेर भी कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल वोटिंग परसेंटेज, अपील, वहाँ का प्रचार, ये सब कुछ तय करेगा कि वहाँ किस और किस।
पहली बार ऐसा हो रहा है शिवेंद्र कि प्रधानमंत्री जी को आके बार बार ये अपील करनी पड़ रही है कि आप वोट देने निकलिए, आप वोट देने निकलिए, लेकिन तो भी उसका बहुत असर होता नहीं दिख रहा है।
देखिए, ये पूरे देश में इस बार दिख रहा है ऐसा। दो हज़ार चौदह के चुनाव में नहीं था, मोदी की लहर थी। दो हज़ार उन्नीस में चुनाव नहीं था, हालांकि मोदी के चेहरे पे ही लड़ा गया। लेकिन दो हज़ार चौबीस में बात वही है कि जब बात बीजेपी तो पूरा चुनाव ही मोदी के चेहरे पे ही लड़ रही है, लेकिन वोटर्स अजीब सा बिहेव कर रहे हैं, वोटर्स बाहर नहीं निकल रहे हैं, परसेंटेज कम हो गया है। जबकि इस बार ऐसा हुआ है कि चुनाव आयोग ने अलग अलग तरीके की अपील की, अलग अलग तरीके के इंतजाम किए। आपको बता दें कि इस चुनाव में जब अट्ठारह करोड़ के आसपास मतदाता हैं पूरे देश में तीसरे फेज में, उसमें चालीस हज़ार मतदाता ऐसे भी हैं जो सौ साल की उम्र के हैं। इसके अलावा करीब चौदह लाख मतदाता ऐसे हैं जो कि पचासी साल की उम्र के हैं। चुनाव आयोग ने इनके लिए विशेष व्यवस्थाएं की हैं, मतलब जहां मतदान केंद्र हैं, गर्मी ज़्यादा है, वहां लोग आए, ओ आर एस गोल तक रखवाया है, कुछ खाने पीने की चीज़ें रखी हैं, बाइक्स की भी व्यवस्था की गई है कि बाइक से लोगों को वहां पहुंचाया जाए जो नहीं जा सकते हैं। इस तरह की अपील की गई है, तरह तरह के एडवर्टीजमेंट्स किए जा रहे हैं चुनाव आयोग की तरफ से, प्रधानमंत्री खुद अपील कर रहे हैं। तो ये एक अब अभी तो पिक्चर क्लियर नहीं है, लेकिन चार जून के बाद जब नतीजे आएंगे तो पिक्चर जरूर क्लियर होगी कि जो ये ट्रेंड दिख रहा है, इस ट्रेंड से क्या इशारा होता है, क्या एंटी इनकम्बेंसी है या फिर लोग इस तरह के चुनावों से तंग आ चुके हैं, या फिर विपक्ष के जो साथ हैं लोग, वो लोग जो है वोट देने जा रहे हैं और पक्ष वाले नहीं जा रहे हैं।
जी बिल्कुल शिवेंद्र, सबसे खास बात यह कि इस इस चरण के बाद हम लोग हाफ वे मार्क पहुंच जाएंगे, लेकिन अभी भी तस्वीर कुछ क्लियर होती दिखाई नहीं दे रही है।
ये सारी चीजें तस्वीर चार तारीख को साफ होंगी।
खैर चलते हैं तृप्ति के पास जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है महाराष्ट्र से। तृप्ति, इस वक्त आप कहाँ पर हैं?
पेण में जो दूसरा वाला बूथ है जहां उसका नाम सावरसईक है, जो आदिवासी पाड़ा माना जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरे आदिवासी लोग वोटिंग के लिए आ चुके हैं।
पर संख्या बहुत नहीं दिख रही है तृप्ति, क्या यहाँ पर उतना उत्साह नहीं नजर आ रहा है वोटर्स में?
जी हाँ, पूरे देश की तरह यहाँ पे भी वोटिंग में ज्यादा उत्साह लोगों में नहीं नजर आ रहा है। कम से कम अभी यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं तो चुनाव वोट डालने के लिए करीबन पचास लोग अभी मौजूद हैं। फिर भी देख रहे हैं कि धूप की वजह से ये हो सकता है चार बजे के बाद लोग अगर बाहर निकले तो ज्यादा वोटिंग हो सकती है। लेकिन जैसे अभी सर ने बताया, आशीष सर ने बताया और उन्होंने कि पूरे चरण जो देश के में कम से कम वोट लग रहे हैं वही पूरा माहौल अभी पेण में या महाराष्ट्र में दिख रहा है। बहुत ज्यादा लोग बाहर नहीं निकल रहे हैं। मोदी जी फिर भी मोदी अपील कर रहे हैं, लेकिन ऐसा माहौल अभी नहीं दिख रहा है। अगर आप देखें तो पचास से कम ही लोग यहाँ पे अभी मौजूद है वोट डालने के लिए।
महाराष्ट्र की बात करें तो अजीत पवार और एकनाथ शिंदे का अगर हम देखें तो एक तरह से ये लिटमस टेस्ट होगा ये चुनाव उनके पॉलिटिकल फ्यूचर का, क्योंकि अगर डिजायरेबल रिजल्ट नहीं मिलता है तो बीजेपी के साथ बने इस गठबंधन में उनके लिए अस्तित्व की लड़ाई हो सकती है, और खास करके तब जब महाराष्ट्र में इस साल के अंत में वहां पर विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं।
जी हाँ, जैसे अभी ये चुन ये जो युति हुई है उसमें उसका चित्र यहाँ पे भी दिखाई नहीं दे रहा है। लोगों में बहुत सारे कंफ्यूजन है। कोई जैसे आपने पहले ही बोला था कि दो दो उम्मीदवार एक ही गढ़ से है, तो यही पे यही चित्र यहाँ पे भी दिख रहा है और इसकी वजह से यहाँ पे भी लोगों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। हालांकि यहाँ पे आदिवासी लोग होने के कारण लोगों में खुद में ही एक क्लियरिटी नहीं है, तो वोट डालने के लिए वो बहुत ही संभ्रमित है। गौरतलब माना जा रहा है कि ये लोग कितने वोट करें और कैसे वोट करेंगे, ये चित्र चार जून के बाद ही हम लोगों को दिखाई दे, दे, देगा।
तृप्ति, कांग्रेस के नेता और लीडर ऑफ ऑपोजिशन विजय वडेट्टीवार का कल एक बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हेमंत करकरे की जो मौत है वो पाकिस्तानी गोली से नहीं बल्कि एक पुलिस ऑफिसर की गोली से हुई थी, और जिसके जवाब में बीजेपी ने उनको घेर लिया है और एक कैंपेन चलाया है जिसमें कहा गया है कि अगर कांग्रेस और india alliance को वोट पड़ेगा तो वो पाकिस्तान के सपोर्टर्स को जाएगा और पाकिस्तान में जश्न मनाया जाएगा। तो क्या विजय वडेट्टीवार के बयान से कांग्रेस और india alliance ने सेल्फ गोल कर लिया, ये कह सकते हैं?
विजय वडेट्टीवार का ये जो बयान है और उन लोगों ने जो बोला है, अभी यही सबसे बड़ी कि कांग्रेस को पीछे खींच खींचने के लिए ये बयान बहुत काम करने वाला है। जैसे कि अभी मैंने उन्होंने बोला है, यही बयान सबको उनको प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में ला सकता है, लेकिन बीजेपी के लिए ये बहुत बड़ा हथियार भी मान सकते हैं या बहुत बड़ा एक पॉइंट भी मान सकते हैं जिसके लिए वो वोटों के लिए थोड़ा आगे जा सकते हैं। हालांकि यही यही जो स्टेटमेंट है वो बहुत ही कंफ्यूजिंग वाला उन लोगों के लिए है और वो लोगों को बहुत ही संभ्रमित करे। जो भी कांग्रेस पार्टी के लोग सपोर्टर थे उनके लिए भी यही है, हो रहा था। जैसे पेंट में कल जो चर्चा हुई थी, उन्होंने लोगों ने बोला ये कैसे कांग्रेस के जैसे उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है, ये कैसे किस हिसाब से ये लोग बोल रहे हैं, जिसने देश के लिए जान दे दी है वो अगर ऐसी बात कर रहे हैं लोग, पार्टी को, किस पार्टी को हम लोग ऐसे वोट दे, ऐसा ऐसी चर्चा पेंट में कल रंगी हुई थी।
तृप्ति, एक चीज़ और बताइए कि वहाँ पर कंफ्यूजन की स्थिति शायद इसलिए भी थोड़ी सी आ सकती है कि पिछले एक साल डेढ़ साल के भीतर जो वहाँ पर राजनीतिक उथल पुथल रही, चाहे वो उद्धव ठाकरे ग्रुप के साथ जो बीजेपी की स्थिति रही, चाहे वो सरकार बदलने की बात हो हो वहाँ पर, या फिर जो फडणवीस का पूरा किस्सा रहा है, वो तमाम चीज़ें ऐसी हैं जिससे लगता है कि वोटर एक तरीके से कंफ्यूज हो गया है कि आखिरकार किसकी तरफ जाएं। दूसरी बात यह भी कि जो चुनाव होने वाले हैं विधानसभा के वहाँ पर, उसके पहले तमाम अलग अलग पार्टियां जो फिलहाल बीजेपी के साथ हैं वो भी किस करवट बैठेंगी ये कहना मुश्किल है। तो क्या ये सब भी एक मिक्स रिएक्शन है लोगों का?
अ, जैसे कि पहले आपने बोला सर, रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग में पहले बाला साहेब ठाकरे जब थे तब की शिवसेना कट्टर शिवसेनावादी थे जिनके लिए वो काम कर रहे थे। जैसे ही केंद्रीय मंत्री नारायण नारायण राणे बीजेपी में गए तो वो पूरा वही एक संभ्रमित सिचुएशन लोगों में हो गई थी। अभी रत्नागिरी सिंधुदुर्ग में नारायण राणे के विरोध में उद्धव ठाकरे ग्रुप से, शिवसेना के उद्धव ठाकरे शिवसेना ग्रुप से विनायक राउत थे, तो वही यही चुनाव लोगों में फिर से कंफ्यूजन दे रहा है कि जो आदमी पहले शिवसेना में था, पूरी शिवसेना में रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग था, अभी वो बीजेपी में कैसे होगा, इसीलिए लोगों में बहुत संभ्रम फिर से शुरू हो चुका है।
की स्थिति है, शायद ये भी वोटर टर्नआउट को प्रभावित करता है और महाराष्ट्र में ये भी एक वजह हो सकती है। और दूसरी बात ये भी है कि वहाँ पर गर्मी इतनी ज़्यादा है, आमतौर पर लोकसभा चुनाव के वक्त इतनी गर्मी नहीं पड़ती, लेकिन इस बार गर्मी भी ज़्यादा है, ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है। लेकिन फिलहाल ये तो नतीजों में दिखेगा क्या वजह है। और और जो ये हालात हैं ये पूरे देश के अलग अलग जगहों पर दिख रहे हैं, कहीं कोई वजह है, कहीं कोई वजह है।
बिल्कुल। शिवेंद्र, जैसे आपने महाराष्ट्र की बात की, महाराष्ट्र में अगर आप देखिए पिछले कुछ समय से काफी ज्यादा सियासी उठापटक चल रही है और बीजेपी और nda के लिए सबसे कड़ी चुनौती बना हुआ है महाराष्ट्र। हालांकि कांग्रेस यहाँ बड़ी होपफुल है, तो आपको क्या लग रहा है, कुछ दम है या हवा में?
देखिए, कांग्रेस के होपफुल होने की बहुत बड़ी वजह यह भी है कि जो बीजेपी के अलग अलग धड़े हैं जिनके साथ टाई अप करके उन्होंने जो राज्य में सरकार बनाई, जिनके साथ लोकसभा में उन्होंने गठबंधन किया, या जिन जिन अलग अलग लोगों को अपने साथ जोड़ा है, उन सब की राहें तो अलग हैं लेकिन फौरी तौर पे मिल गए हैं और उन सबके भीतर भी अंदर अंतरकला है। और वो जो जब ये स्थिति पैदा होती है तो जैसे वोटर्स में दिख रहा है कि उनका टर्नआउट कम हो गया, वो कंफ्यूज हो गए हैं कि आखिरकार कैसे जाएं, तो पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो भी बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिरकार किसके सपोर्ट में खड़े हों, कितना खड़े हों, कितना बाहर निकलें, गर्मी का माहौल है।
जी
तो ये सब जो दुविधा होती है, ये जाहिर सी बात है एक तरफ की ओर वोट मोड़ती है अगर विपक्ष कहीं मजबूती से खड़ा हो। आप देखेंगे महाराष्ट्र में जो इंडी गठबंधन है उसने अपनी सीटें जहां जहां भी तय की हैं, जहां बहुत मजबूत बीजेपी की सीट नहीं है वहां बहुत आ, बहुत स्ट्रेटेजिकली की हैं, और वो स्ट्रेटेजिकली करना कहीं ना कहीं दिखता है कि वहां की जो प्लानिंग की गई, रणनीति बनाई गई है, वो बहुत मजबूत है और ये बहुत कुछ अलग अलग नतीजे भी दे सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल, चलिए हम इस पर चर्चा जारी रखेंगे, लेकिन एक बार फिर से हम रुख करते हैं गुजरात का, जहां पर यूपी के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल पहुंची हुई हैं वोट देने के लिए। हम आपको वो विजुअल्स दिखाते हैं और दिखाते हैं कि उनका क्या कहना है।
मतदाता है वो अपना अधिकार का उपयोग करें और भारत के निर्माण में और विश्व गुरु बनाने में वो अपना अधिकार का उपयोग करें और भारत के निर्माण में और विश्व गुरु बनाने।
तो अभी आपने देखा आनंदीबेन पटेल पहुंची हुई हैं वोट डालने के लिए। शिवेंद्र, अगर आज तीसरे चुनाव तीसरे फेज के चुनाव की अगर हम बात करें तो ये मूलतः उन जगहों पर है जो कि बीजेपी के बैस्टियन रहे हैं। तो आपको क्या लग रहा है, तिरानवे सीटों पर जो चुनाव हो रहा है उसमें इक्यासी सीटें बीजेपी और nda के पास हैं, तो एक तरह से अगर आप कहिए तो आज जीत से ज्यादा बीजेपी एक डिफेंडर की भूमिका में है।
देखिए, एक तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये कि मोदी जी ने कई बार ये कह दिया कि अब की बार चार सौ पार, यानी पिछली बार जो नतीजे थे उससे ज़्यादा आगे तो जाना पड़ेगा, और कई मौक़ों पर कहा गया। हालांकि बाद में ये जो अपील है, ये जो बात है, ये दावा है, ये थोड़ा कम होने लगा। शायद उनको भी इस बात का अंदाज़ा हो गया कि शायद बड़ा टारगेट है या स्थिति वैसी नहीं है।
जी
लेकिन इससे पहले जो इतने बड़े नंबर्स आते थे बीजेपी के, बताया दो हज़ार चौदह में पूरी तरह से मोदी लहर थी, मोदी के अलावा कोई नाम ही नहीं चल रहा था। दो हज़ार उन्नीस में भी चेहरा मोदी का रहा, लेकिन पार्टी का संगठन और पूरा का पूरा कार्यकर्ता जो वर्ग है वो बहुत जी जान से जुटा हुआ था। इस बार दोनों ही चीज़ें मिसिंग हैं, कार्यकर्ता और जो संगठन है वो बहुत ज़्यादा फील्ड में नहीं दिख रहा है। और दूसरी बात यह है कि केवल मोदी के नाम पर चुनाव तो हो रहा है, लेकिन लहर जैसी चीज़ नहीं दिख रही। एक और चीज़ है, आप देखेंगे कि अभी तक की तीसरे फेज़ में, अगर तीसरा फेज़ है, इस फेज़ में एक बहुत बड़ा मुद्दा है राम मंदिर वाला मुद्दा, जिसके नाम पे सालों साल तक पहली बार तेरह साल बाद सरकार वापस आई थी बीजेपी की, और बीजेपी पार्टी ही जानी जाती थी इस मुद्दे की वजह से ज़्यादातर। उसका भी उन्होंने इस तरह से इस्तेमाल नहीं कर पाए जिस तरीके से वो लगता था कि इसको बहुत अच्छे से बनाएंगे।
जी
तो ये सब चीज़ें लैक कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर है कि अंदर की जो भी परेशानी है, जो भी चाहे वो स्ट्रेटजी परेशानी हो, आपस की कलह हो या जो भी नाराज़गी हो, वो जितना कम दिख रही है वो ये बात श्योर करती है कि नंबर्स उतने अच्छे नहीं आएंगे जितने दावे किए जा रहे हैं।
हालांकि शिवेंद्र देखिए, लगातार विपक्ष इस बात का आरोप लगा रहा था कि राम मंदिर का उद्घाटन इसलिए जल्दी किया जा रहा है क्योंकि उसको चुनाव में वो भुनाना चाहते हैं, और अगर आप आज की तारीख में बात करें तो वो साफ साफ दिख रहा है क्योंकि अब फिर से वो हिंदू मुस्लिम और राम मंदिर के मुद्दे पर ही चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, ये मुद्दा तो बीजेपी के लिए हमेशा रहेगा। आप देखेंगे पहला और दूसरा फेज होने के बाद मोदी जी ने कई अपने भाषणों में, सभाओं में साफ तौर पर हिंदू मुस्लिम की बात की, अस्सी बीस परसेंट की भी बात की कि बीस परसेंट लोग अगर हावी हो गए तो क्या होगा। मतलब बहुत ऐसी बातें हुई जो शायद एक प्रधानमंत्री के तौर पे उनको नहीं की जानी चाहिए थी, इसके भी सवाल विपक्ष ने उठाए। लेकिन ये वो मुद्दे हैं जो पार्टीज देना चाहती हैं।
जी।
फर्क अब थोड़ा सा दिख रहा है तीसरे फेज तक आते आते कि तमाम जगहों पर लोग उन मुद्दों पर भी बात करना चाहते हैं जो उनको एक्चुअल में अफेक्ट करते हैं। आप बरेली की देखिए बात, बदायूं की बात देखिए, या और दूसरे उत्तर प्रदेश के तमाम लोकसभा क्षेत्रों की बात देखिए कि वो लोग रोड नहीं तो वोट नहीं की भी बात करते हैं, वो लोग भ्रष्टाचार की बात करते हैं, रोजगार की बात करते हैं।
बिल्कुल
तो यानी वोटर कहीं कुछ और ही सोच रहा है, पार्टीज कहीं कुछ और ही सोच रही है, और जो ये बेमेल माहौल बन रहा है वो नतीजों को जरूर कुछ ना कुछ बदलाव लाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। अब वोटर्स भी कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम और राम मंदिर से हट कर सोचने लगे। खैर चलिए, इसके बाद हम चलते हैं सीधा अभिनव के पास, जो इस वक्त हमारे साथ मध्य एम पी से मौजूद है। एम पी के एम पी के चंबल और ग्वालियर रीजन में बी जे पी और कांग्रेस की सीधी टक्कर है। क्या क्या कहेंगे आप अभिनव?
जी देखिए, टक्कर सीधी है, लेकिन ग्वालियर रीजन की यदि हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण सीट जो है वो गुना सीट ऐसी है जो कि हाई प्रोफाइल सीट है, सबकी निगाह इस सीट पर बनी हुई है। ज्योतिरादित्य सिंधिया इस सीट से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवारी कर रहे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ही कांग्रेस की तरफ से यहाँ से पर चुनाव लड़ा था दो हज़ार उन्नीस में, और यादव वोट जो है यहाँ पे प्रमुख भूमिका निभाते हैं। दो हज़ार उन्नीस में ज्योतिरादित्य सिंधिया के पी यादव से यहाँ पर चुनाव हार गए थे और इस बार जो है पूरा का पूरा सिंधिया परिवार जो है सड़कों पर है। ज्योतिरादित्य सिंधिया की धर्मपत्नी छोटे छोटे गांवों में जा रही हैं, महिलाओं से मिल रही हैं। उनके जो बेटे हैं महाआर्यमन सिंह सिंधिया, वो भी जनसंपर्क में लगे हुए हैं। सबकी कोशिश ये है कि किसी भी तरह से इस सीट को वापस से जीत लिया जाए। वही मैं ये भी बता दूं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की जो माँ है, स्वर्गीय माधवराव सिंधिया जी की धर्मपत्नी जो है वो बहुत बीमार है, एम्स में उनका इलाज चल चल रहा है। बार बार परिवार दिल्ली और ग्वालियर के बीच में आना जाना भी कर रहा है, तो कहीं ना कहीं घर की निजी पारिवारिक दिक्कतों का भी सामना कर रहे हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, और अपनी सीट बचाने की यहाँ पर पूरी तरह से कोशिश है ज्योतिरादित्य सिंधिया की। मोदी जी के नाम पर यहाँ पर चुनाव लड़ा जा रहा है। इसके अलावा यदि हम बात करें भिंड की, यदि हम बात करें तो भिंड भी एक, एक इम्पोर्टेंट सीट है। कांग्रेस की तरफ से फूल सिंह बरैया यहाँ पर उम्मीदवारी कर रहे हैं। कांटे की टक्कर यहाँ पर दिख दिख रही है। इसके अलावा मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगा, राजगढ़ एक और महत्वपूर्ण सीट मध्य प्रदेश की जो है वो राजगढ़ है, जहां पर सभी की निगाह लगी हुई है। दिग्विजय सिंह जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, वो यहाँ से कैंडिडेट हैं, और रोडमल नागर भारतीय जनता पार्टी के करंट लोकसभा के, के सांसद भी यहाँ से रहे। दस दस साल के सांसद हैं रोडमल नागर, मोदी के नाम पर चुनाव लड़ रहे हैं रोडमल नागर। लेकिन राजा दिग्विजय सिंह, दिग्गी राजा जिनको यहाँ पर कहा जाता है, वो पिछले सवा महीनों से सड़कों पर है, कभी अपने बेटों के साथ, कभी अपने पोते के साथ सड़कों पर है, और जनता के बीच में एक मैसेज जो राजा साहब दे रहे हैं वो ये दे रहे हैं कि मेरा ये अंतिम चुनाव है, आखिरी चुनाव है। ये बात कह करके दिग्विजय सिंह सड़कों पर है और काफी अच्छी पोजीशन में यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं दिग्विजय सिंह। इसके अलावा शिवेंद्र, आप अभी बात कर रहे थे वोटर को लुभाने के लिए क्या क्या।
आपसे हम एक बात और जानना चाहते हैं, जब यहाँ पर सरकार बदली मध्य प्रदेश में, उसके बाद मोहन यादव के हाथ में कमान आई, जो शिवराज सिंह चौहान थे वो बहुत नाराज थे, उसके बाद कार्यकर्ता जो थे वो कितना कनेक्ट हो पाए मोहन यादव से और उनकी बातों पर चल करके कितना फायदा पहुंचाने की स्थिति में दिखते हैं?
शिवेंद्र, यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा कि विधानसभा का चुनाव होता तो आपका ये सवाल काफी हद तक जायज दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पर चुनाव जो है लोकसभा का है। लोकसभा के चुनाव के मद्देनजर मतदाता को ये पता है कि शिव, शिवराज सिंह चौहान की जो भूमिका है वो अलग है, मोदी की जो भूमिका है वो बिल्कुल अलग है। यदि लोकसभा चुनाव में वोट देते हैं हम भारतीय जनता पार्टी को तो निश्चित तौर पर मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे, शिवराज सिंह उनके आसपास नहीं है। तो ये मैसेज यहाँ पर बड़ा क्लियर है। लेकिन यदि हम बात करें शिवराज सिंह चौहान के हटने के बाद मोहन यादव कितना कनेक्ट कर पाए हैं, तो मैं आपको बताऊं मोहन यादव लगातार कोशिशों में जुटे हुए हैं जनता से कनेक्शन बढ़ाने की, काफी हद तक सफल भी रहे हैं, लेकिन उतना सफल नहीं हो पाए हैं जितना सफल शिवराज सिंह चौहान थे। मोदी जो है वो लगातार मध्य प्रदेश पर निगाह जमा करके बैठे हुए हैं। शिवराज सिंह चौहान को कैसे बैलेंस करना, एक बड़ा सवाल ये भी था। पिछले दिनों बैतूल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा हुई, वहां पर सभा के दौरान मोदी ने कहा कि शिवराज सिंह चौहान और मैं काफी पुराने साथी हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब ये संगठन में थे सबके साथी हैं, दोनों मुख्यमंत्री भी रहे हैं। और एक और इशारा दिया है कि मैं शिवराज सिंह चौहान को अपने साथ दिल्ली ले जाना चाहता हूँ। कहीं ना कहीं शिवराज के जहन में भी ये मैसेज दे दिया है कि आपकी जो अगली पारी है वो अब मध्य प्रदेश में नहीं रहेगी, लेकिन आपको बैलेंस किया जाएगा दिल्ली लेकर के जाकर के ले ले जाकर। कहीं ना कहीं ये इशारा साफ कर दिया है कि शिवराज सिंह चौहान को यदि केंद्र में सरकार बनती है तो शिवराज सिंह चौहान को केंद्रीय मंत्री के तौर पर नवाजा जा सकता है, कोई अच्छा विभाग उनको सौंपा जा सकता है। वहीं शिवेंद्र, मैं अपनी एक बात
अभिनव, इसका मतलब अंतिम समय में जब चुनाव अपने पीक पर है वहां पर और जो है जो जो सभाएं हो रही थी प्रधानमंत्री की, उसमें उन्होंने ये जरूर समझाने की कोशिश की है कि जो नाराजगी या कार्यकर्ताओं में जो अलगाव है वो फील ना हो, क्योंकि बड़े कद और बड़े पद के लिए शायद उन पर निशाना साधा जा रहा है और इसीलिए उनको तैयार किया जा रहा है।
अभिनव, जैसे आपने बोला कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात की, पहली बार बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, इस पिछली बार गुना से हार गए थे, तो इस बार हवा का रुख आपको किस तरफ लग रहा है? और दूसरी तरफ दिग्विजय सिंह की भी आपने बात की, आपने कहा इमोशनल एंगल है कि मैं अब आखिरी बार लड़ रहा हूं, तो क्या उसका असर भी कुछ होता दिखाई दे रहा है?
जी देखिए, राजगढ़ की बात कर लेते पहले, दिग्विजय सिंह की बात कर लेते पहले। मुक्ता जी, दिग्विजय राजगढ़ इलाके के ही राजा हैं, जनता से उनके संबंध राजा और प्रजा जैसे संबंध पुराने से रहे हैं। और अब जब जनता ने ये देखा है कि राजा जो है वो सड़क महलों को छोड़ करके सड़कों पर है। मैं आपको ये भी याद दिला दूं, दिग्विजय सिंह ने करीब दस दिन की पैदल यात्रा भी राजगढ़ राजगढ़ लोकसभा क्षेत्र में की है। रोजाना ही करीब सत्रह से पच्चीस किलोमीटर का सफर पैदल तय करते थे। आम जनता उनके साथ में रहती थी, छोटे छोटे मंच बना करते थे छोटे छोटे गांवों में, वहां पर जाकर के अपने कार्यकर्ताओं से, अपने नेताओं से रूबरू हुआ करते थे। महिलाओं से बातचीत करना या बच्चों से बातचीत करना, एक राजा को इस तरह की भूमिका में जनता ने जब देखा है और साथ ही साथ जब ये बयान उन्होंने दिया कि ये मेरा अंतिम चुनाव है, आखिरी चुनाव आ, मैं यहाँ से लड़ रहा हूँ, सतहत्तर साल की उम्र है दिग्विजय सिंह की, तो काफी हद तक कनेक्ट यहाँ पर दिग्विजय सिंह का जनता के साथ में दिखाई दे रहा है। मुझे ही नहीं तमाम लोगों को दिखाई दे रहा है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है, रोडमल नागर जो कि दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार चौबीस तक अभी तक सांसद रहे हैं, उनके बारे में जनता के जनता की राय है कि वो जनता के बीच में नहीं है, कुछ एक भ्रष्टाचार के आरोप भी उनके ऊपर है। यानी कि उम्मीदवारी की यदि हम बात करें तो राजगढ़ में कांग्रेस ने जो उम्मीदवार दिया है वो काफी हद तक बेहतर उम्मीदवार है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जो उम्मीदवारी है वो कहीं ना कहीं एक उस पर सवाल यहाँ पर लगता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका फायदा निश्चित तौर पर दिग्विजय सिंह को होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन चुनौती कठिन है। यहाँ का चुनाव साफ तौर पर रोडमल नागर और दिग्विजय सिंह के बीच नहीं है, मोदी और दिग्विजय सिंह के बीच का चुनाव है। और जहां भी मोदी का नाम आ जाता है मुक्ता जी, वहां का चुनाव ऑटोमेटिकली बेहद कठिन हो जाता है किसी भी दूसरी पार्टी के लिए। दिग्विजय सिंह के सामने भी यही चुनौती है, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि दिग्विजय सिंह कहीं और फोकस नहीं कर रहे। कुल मिलाकर उनका फोकस, उनके बेटे जे बी का फोकस या उनके परिवार वालों का कुल मिलाकर फोकस जो है केवल राजगढ़ लोकसभा सीट पर है। और पिछले चालीस दिनों से लगातार वो इसी मुहिम पर है। प्रदेश में, देश में कांग्रेस की जो स्थिति होना है वो हो जाए, लेकिन हमको राजगढ़ लोकसभा सीट जीतनी है। कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह की साख यहाँ पर लगी हुई है और इसको बचाने की कोशिश में दिग्विजय सिंह यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। वहीं दूसरी सीट आपने गुना की बात की, तो मैंने जैसा कि पहले बताया था कि गुना यादव वोटर जो है यहाँ पर काफी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। यादवेंद्र सिंह कांग्रेस के उम्मीदवार हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया के खिलाफ। के पी यादव दूसरे यहाँ पे उम्मीदवार है थे जो पहले, उन्हें टिकट उनका टिकट कटा है। एक बड़ी दिक्कत की वजह ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए ये हुई कि सबसे महत्वपूर्ण यादव नेता जो है उनका टिकट काट करके ज्योतिरादित्य सिंधिया को दिया गया है और के पी यादव भी गुना में नहीं है, उनको दूसरी जगह की जिम्मेदारी दे दी गई है। वजह सिर्फ इतनी है कि के पी यादव यदि गुना में रहते तो भारतीय जनता पार्टी को ये लग रहा था कि फायदे की जगह कहीं नुकसान ना हो जाए। तो चुनौती कड़ी है, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है जमकर मेहनत करने में जुटे हुए हैं। गुना का चुनाव जो है कड़ा चुनाव होने वाला है, दोनों ही पार्टी।
देखते हैं कि इमोशनल देखते हैं कि इमोशनल अपील कितना काम करती है। दूसरी तरफ आप ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात कर रहे हैं तो इस बार चुनौती कड़ी है, ये तो हर जगह दिख रहा है शिवेंद्र। तो अब इसके बाद अब हम रुख करते हैं कर्नाटक का। कर्नाटक में अब आपको दिखाते हैं कि बी जे पी के गढ़ कर्नाटक में चैलेंज किस तरह का है, वहां पर उसके बारे में अभी बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि खड़गे ने एक वहां पर अपना वोट डाला है, आपको वो तस्वीरें दिखाते हैं।
ನೀವು ಮುಂದೆ ಬರ್ರಿ, ನಾವು ನೀವು ಬರಲ್ಲ, ನಾವು ನಿಮ್ಗೇನು ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ನಾವು.
ಒಳಗಡೆ ಬರಲ್ಲ ಸರ್. ನಾವು ನಾ ಇಲ್ಲಿ ಕಾಲು ಎದಕ್ಕೆ ಎತ್ತೀನಿ ಸರ್, ಯಾರು ಬಂದ್ರು ಒಳಗೆ.
कैसा लगा? हमेशा मैं वोटिंग करते आ, आ रहा हूँ पचास साल से। अब नेचुरली जैसा ये रूटीन कोर्स मेरे लिए, लेकिन ये इलेक्शन बहुत इम्पोर्टेंट है, इसीलिए हम सबको वोट करना चाहिए, क्योंकि भारी संख्या में अगर आप वोट करेंगे तो सरकार के विचारों को बदलने के लिए आपको भारी संख्या में वोट करके अपना शक्ति प्रदर्शन करना जरूरी है। अगर लोग उसको बहुत इजी लिए और बाद में पछताए ये हमारा गलती हो गई, तो हर टाइम अगर अगर गलती हो गई बोल के हम करते जाएंगे तो डेमोक्रेसी को बहुत बड़ा नुकसान होगा। इसीलिए मैं पहले भी अपील किया हूँ लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप जाकर वोट डालिए और डेमोक्रेसी को जीतने के लिए जो कुछ भी संख्या।
तो शिवेंद्र, आज कर्नाटक के जिन चौदह सीटों पर चुनाव है सभी nda के पास है, तो आपको क्या लगता है इसमें बीजेपी को अपने टर्फ को डिफेंड करने की बड़ी चुनौती है, खास करके तब जब वहां पर कांग्रेस की सशक्त सरकार है?
देखिए, ये चुनौती तो बीजेपी के लिए हर जगह पर है, क्योंकि हर जगह उन्होंने उन्नीस के चुनाव में अच्छी खासी सीटें पाई थी, चाहे उत्तर प्रदेश की बात करें, दिल्ली की बात करें, कर्नाटक की बात करें या और तमाम जगहों की बात करें। और इस बार जो मोदी जी ने इतना बड़ा नारा दे दिया है उसने इस चुनौती को और बढ़ा दिया है। तो एक एक सीट उनके लिए बहुत ज़्यादा खास है, क्योंकि अगर उत्तर भारत की बात करें तो उत्तर भारत में तो फिर भी थोड़ा सरल हो सकता है, लेकिन कर्नाटका और उधर साउथ में तमाम और दूसरी जगहों पर, क्योंकि कर्नाटका और इस जगह पर जहां पर कांग्रेस और दूसरी दूसरी पार्टीज़ की सरकारें हैं, वो ज़रूर अपनी तरफ इन्फ्लुएंस करने में कामयाब रहेंगी मतदाताओं को तमाम तरीकों से, चाहे वो अपनी योजनाओं के बारे में बात करें, चाहे वो केंद्र सरकार की बुराइयों की बात करें, किस तरह किस तरह से सहयोग नहीं कर रही हैं। तो ये चुनौती हर जगह के हिसाब से अलग इसलिए भी पड़ती है क्योंकि वहाँ पर केवल मोदी की गारंटी और मोदी की बातों की बात नहीं होगी। वो अगर बात करेंगे भी कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम इस तरह की मदद करेंगे, तो वो चाह करके भी वोटर ये बात को समझ नहीं पाएगा। वजह यह है कि केंद्र में सरकार अगर इनकी होती भी है और वहाँ राज्य में कांग्रेस की सरकार है, तो तमाम स्कीम, तमाम पॉलिसीज, तमाम चीज़ें उतनी इफेक्टिव नहीं होती हैं, इतना कोऑर्डिनेशन नहीं होता अगर अलग अलग सरकारें हों। तो ये जो चीज़ समझा पाएँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुद्दे, स्थानीय मुद्दे वहाँ पर ज़्यादा ध्यान दिए जाते हैं, उन लोगों की, की अपनी जो समस्याएं ज़रूरतें हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, रादर दैन कि नॉर्थ इंडिया के जो बड़े बड़े मुद्दे हैं जिनको पॉलिटिकल पार्टीज उछालती हैं।
जी तो शिवेंद्र, अगर हम पिछली बार की बात करें तो जे डी एस और बी जे पी को मिलाकर तिरसठ परसेंट वोट शेयर था। अभी आ, सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि ये कर्नाटक का वो एरिया है जहां पर जे डी एस का वर्चस्व है और अब जहां प्रज्वल रेवन्ना सेक्स कांड की गूंज सुनाई दे रही है, तो आपको लग रहा है कि बी जे पी और जे डी एस पर इस कांड का असर दिखाई देगा, इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा?
बिल्कुल, देखिए ये बहुत आ, कोई सामान्य सामान्य मामला नहीं है, ये बहुत बड़ा मामला है और एक प्रधानमंत्री के परिवार से भी जुड़ा हुआ मामला है, क्योंकि वो बहुत हाई सीट और हाई स्टेक सीट होती है। जब और जब विपक्ष कितना अच्छा भुना पाता है इसको, ये भी बहुत ज़रूरी बात है, क्योंकि मामला बेहद संवेदनशील है, तो बहुत बच बच के बहुत संभल के भी करना पड़ेगा, क्योंकि एजेंसीज को भी जाँच करनी है, पूछताछ होनी है, नोटिस दी जा चुकी है और आरोप भी कोई छोटा मोटा आरोप नहीं, एक बड़े सांसद पर इस तरह का आरोप, घिनौना आरोप, जिसको अभी उनको जस्टिफाई करने में ही बहुत वक्त लग जाएगा। तो कुल मिलाकर के इन सब आरोपों से कितना निकल पाती है बी जे पी और उसकी सहयोगी पार्टी, ये भी देखना होगा, क्योंकि जब तक इसको क्लियर नहीं करेंगे, लोगों के मन में अभी ताज़ा ताज़ा मामला है और शायद चुनाव का ही सही वक्त था जिस वक्त उन लोगों ने इसका सही इस्तेमाल करने की कोशिश की है, तो इसका असर तो आना तय है।
तो जैसे अभी मैंने बोला कि पिछली बार जे डी एस और बी जे पी को मिलाकर तिरसठ परसेंट वोट शेयर था और कांग्रेस के पास तैंतीस परसेंट था, तो इतना बड़ा गैप तय करना क्या कांग्रेस के लिए संभव हो पाएगा?
देखिए ये जो वोट शेयर है ना, ये एक कंसोलिडेटेड होता है और इसमें जो परसेंटेज दिखता है वो टोटल सीट्स का दिखता है। कई सीटें ऐसी भी होती हैं जो पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार के अंतर से हारी जीती जाती हैं, लेकिन परसेंटेज ज़्यादा होता है। कई बार दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में ही देख लीजिए या दो हज़ार चौदह के चुनाव में देख लीजिए, वोट शेयरिंग और तमाम विधानसभा चुनाव में देखिए कि जो पार्टी जीतती है उसका वोट परसेंटेज बहुत ज़्यादा नहीं होता, जो अंतर होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता, या ज़्यादा होता भी है तो सीटों का अंतर उतना नहीं होता। तो ये जो परसेंटेज है, ये पूरा जो दिखता है वो भले ही तस्वीर ऐसी दिखाता हो कि अंतर इतना ज़्यादा गैप है, लेकिन एक एक सीट की बात है। एक सीट पे अगर आप हज़ार सीट हज़ार वोट से भी जीत गए तो भी उसका फ़र्क है, और ये पाँच लाख से भी जीत गए तो भी फ़र्क है।
जी
कई सीटें इस तरह का अंतर ले आती हैं, इसीलिए वोट परसेंटेज ज़्यादा दिखता है। तो ये कहना कि तिरसठ परसेंट का अंतर और छत्तीस परसेंट का अंतर है वो जीत हार तय कर देगा या सफ़र मुश्किल होगा, ये अभी मुश्किल है, क्योंकि बहुत सी सीटों में पाँच पाँच लाख के वोटों के अंतर से जीत जाते हैं और वो एक ही सीट होती है। तो नंबर्स को बढ़ाने का काम नहीं करती, लेकिन परसेंटेज को बढ़ाने का काम कर देती है।
बिल्कुल। चलिए अब हम लोग भी लंबा गैप एक तय करते हैं। कर्नाटक के बाद सीधा सैफई आ जाते हैं। सैफई मैनपुरी लोकसभा सीट में आता है, तो वहां पर डिम्पल और अखिलेश यादव ने भी वोट डाला है, आपको दिखाते हैं और सीधा लिए चलते हैं सैफई।
जो जो शिकायतें आ रही हैं, जो जो सूचनाएं मिल रही हैं, उस पर कार्रवाई करेगा। और कई जगह ऐसा सुनने को मिल रहा है जहां बी जे पी के कार्यकर्ता नेता बूथ पर कब्जा करना चाहते हैं, कई जगह जो शुरुआती दौर में एजेंट नहीं बनने देना चाहते थे। मैंने यहाँ पर एक अधिकारी को देखा, जिस समय मैं गाड़ी में आया उसे होश ही नहीं था क्या कर रहा है, और लोगों को गाली गलौज कर रहा है। अगर पोलिंग स्टेशन पे आप लोगों को गाली गलौज करोगे, ये कहाँ का व्यवहार है? और चेक करने की अनुमति अंदर है, आप बाहर खड़े होकर पुलिस नहीं चेक कर सकती है कि आप वोट डाल के आए हो कि नहीं डाल के आए हो। ये ये अभी सवाल इस इस बहस में नहीं है। मैं मतदाताओं से कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा वोट डालें और ज़्यादा वोट डाल करके इस सरकार को हटाएं। देखिए, पिछले दस साल में महंगाई बढ़ी है, बेरोज़गारी बढ़ी है, आम लोगों के जीवन को जो सुधारने का रास्ता होना चाहिए, जो विज़न होना चाहिए, वो नहीं रहा सरकार का। और हम किसी चीज़ को देखें, आज दवाइयों के दाम बढ़ गए हैं, ज़रूरत की चीज़ों के दाम बढ़ गए हैं, गाड़ियों की कीमत बढ़ गई है, बिजली महंगी खरीदनी पड़ रही है, और किसी के हाथ में नौकरी रोजगार नहीं है। आप विश्वगुरु बनना चाहते हैं, विकसित भारत बनना चाहते हैं, लेकिन पर कैपिटा इनकम क्या है आपकी? आपके बैंक्स ने लोन माफ़ किया उद्योगपतियों का, बड़े लोगों का, आपने किसानों का लाखों रुपया नहीं माफ़ किया, आपने बड़े बड़े उद्योगपतियों का करोड़ों रुपए माफ़ कर दिया। ये आप किस रास्ते देश को ले जाने का काम कर रहे हैं? और जिस देश में जो रिपोर्ट आई है इंटरनेशनल लॉ लेबर उसकी तरफ से कि तिरासी परसेंट नौजवान नौकरी और बेरोजगार है, आप अग्निवीर जैसी व्यवस्था ला रहे हैं जिसको कभी नौजवान स्वीकार नहीं कर सकता है। उत्तर प्रदेश में हर पेपर लीक हुआ जिसके बारे में आप कुछ कहना नहीं चाहते हैं, तो आखिरकार जनता वोट क्यों दे? आपने आय दोगुनी की बात कही, आय दोगुनी नहीं हुई। आपने दो करोड़ नौकरी देने की बात कही, वो नहीं हुआ। तो
कोई भी वर्ग के लोग और अपने आप को कहीं ना कहीं उपेक्षित महसूस कर रहे हैं और लगातार बेरोजगारी जिस तरह बढ़ रही है, लगातार महंगाई जिस तरह बढ़ रही है, लगातार जिस तरह रुपए के दाम इंटरनेशनल मार्केट्स में गिर रहे हैं, लगातार जिस तरह खाली पूंजीपतियों की इस देश में सेवा की जा रही है, और मैं समझती हूँ कहीं ना कहीं नीति के तहत और नियत के तहत भारतीय जनता पार्टी में बहुत भारी कमी और भारी खोट है। मैं समझती हूँ दस साल में अगर कोई सरकार अगर काम नहीं कर पाई है, अपनी विफलता पूरी दिशाओं में जिसने फैलाई है पूरे देश में, जहां आज लोग कहीं ना कहीं आक्रोशित है, कहीं ना कहीं निराश हैं और कहीं ना कहीं जहां दबाव की राजनीति का प्रयोग आप सभी समाजों पे, सभी वर्गों पे कर रहे हैं, तो मैं समझती हूँ कि आज देश का लोकतंत्र बचाने का चुनाव है और कहीं ना कहीं संविधान की भी रक्षा करने का चुनाव है। मैं समझती हूँ राजनीतिक विचारधारा की लड़ाई है जहां संविधान के संरक्षण।
तो शिवेंद्र, जाहिर सी बात है यादव परिवार की साख और उनका पॉलिटिकल फ्यूचर दोनों ही दोनों की परीक्षा होनी है। बदायूं से शिवपाल यादव के बेटे आदित्य यादव, फिरोजाबाद से रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय यादव, मैनपुरी से डिम्पल यादव। तो इस बार कड़ी परीक्षा है
देखिए, ये यादव परिवार के लिए केवल कड़ी परीक्षा अपने परिवार के लिए नहीं है, समाजवादी पार्टी के लिए भी है, क्योंकि यूपी में आज की तारीख में कांग्रेस से ज़्यादा अगर पावरफुल माना जा रहा है तो समाजवादी पार्टी को।
पार्टी को,
और जो इंडी गठबंधन है, जो इन लोगों का विपक्ष का गठबंधन है, उसमें जितनी ज़्यादा सीटें आएंगी उसमें ज़्यादा रोल दिखेगा समाजवादी पार्टी का ही।
समाजवादी पार्टी का।
और अगर वो कद बड़ा होता है तो राष्ट्रीय स्तर पे समाजवादी पार्टी का कद बढ़ता है। इसीलिए चुनौती उनके पास दोहरी तेहरी है कि परिवार के कई लोग चुनाव लड़ रहे हैं, उनको भी जिताना है। इसके अलावा जो इस गठबंधन में उनकी हैसियत है उसको भी बढ़ाना है या बनाए रखना है। और तीसरी बात यह है कि जो लगातार बात भ्रष्टाचार, रोजगार और तमाम मोदी और डबल इंजन सरकार की बात करते हैं, उसके नाम पर वोटर्स को कितना इन्फ्लुएंस कर पाए हैं, अपने साथ ला पाए हैं, ये भी करना है, क्योंकि दो हज़ार बाईस में स्टेट के इलेक्शन से बाहर निकले हैं, हारे हैं, और अब लोकसभा के चुनाव में भी अगर उनके साथ इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता है तो आगे के लिए उनकी चुनौती बढ़ेगी।
बिल्कुल। तो शिवेंद्र, india alliance का ऐसा मानना है इस बार कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का गठबंधन इस बार काफी सशक्त है और और मजबूत दिख रहा है, तो अब किस तरह का माहौल दिख रहा है, आप किस तरह की उम्मीद लगाई जा रही है?
देखिए, कई जगह पर तो शुरुआत में इन लोगों ने कई गड़बड़ियां की, चाहे वो गठबंधन की सीटों की शेयरिंग को लेकर के हो, किस पार्टी को कितना सीटें दी जाएं, इस सब चीज़ों को लेकर के हो। लेकिन बाद में जैसे जैसे फेज़ की तरफ चुनाव बढ़ता शुरू हुआ, पहले और दूसरे फेज़ में, उसमें रणनीति में सुधार करने का भी काम किया, चाहे वो टिकट बदलने को लेकर के हो, चाहे बयानों को लेकर के हो, फिर या मुद्दों की बात हो, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें चेंज किया। तो ये तय है कि अगर उत्तर प्रदेश की बात करें इस गठबंधन की, तो अस्सी सीटों में से कुछ सीटों पर इसका असर पड़ ज़रूर सकता है। उसकी वजह यह है कि हर जगह के मुद्दे और जो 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 बीजेपी का अंतरकला और विवाद है वो अलग है। बीजेपी के लिए मुश्किल इसलिए भी बढ़ गई क्योंकि एक तो राजपूतों की नाराज़गी, दूसरे तमाम लोगों को जिनके टिकट कटे उन लोगों की नाराज़गी, संघ और संगठन का जो जो तालमेल होना था पार्टी के साथ उसमें भी कमी। तो ये सब चीज़ें उतनी फाइन नहीं दिख रही जितनी दो हज़ार उन्नीस और चौदह में दिखती थी। तो ये सब चीज़ें जो इंडी गठबंधन के फ़ायदा पहुंचाने की बात है उसकी तरफ कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने जो सीट शेयरिंग की है उसमें इस बात का तो खासतौर पर ध्यान रखा ही गया है कि जिस पार्टी का जहां पे मजबूत कैंडिडेट हो सबसे, उसको मौका दिया जाए। और अगर ये फॉर्मूला कारगर होता है तो कई सीटों पर असर पड़ने की पूरी पूरी संभावना है।
बिल्कुल। शिवेंद्र, ऐसा कहा जा रहा है कि अखिलेश के कन्नौज से इलेक्शन लड़ने के पीछे भी दो चरणों में मिल रही सफलता को कैपिटलाइज करने की दिशा में उठाए गए कदम की तरह देखा जा रहा है, तो आप इसे कैसे देखते हैं?
देखिए, अब ये सफलता है या नहीं है ये तो नतीजों के बाद पता चलेगा, लेकिन जो इक्वेशन जो सामने पिक्चर दिख रही है वो ज़रूर इस बात की ओर इशारा करती है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो बदला है, चाहे वो बदला विपक्ष के खाते के लिए हो या फिर बदला हो सरकार के लिए, क्योंकि इस तरह का ट्रेंड नहीं देखने को मिलता था कि ऐसे मौके पर चुनाव में वोट लोग कम डालने के लिए निकले और इतना परसेंटेज गिर जाए। और वो गिरा है तो दो वजहें हो सकती हैं उसकी। एक तो ये कि लोग मोदी जी के नारे के साथ ही मान चुके हैं कि सरकार तो आनी है, क्यों वक्त खराब करें, तो हो सकता है कि वोट ही ना डालने गए हों, लेकिन ये भी असर डालेगा।
जी
या फिर ये हो सकता है कि अंडर करेंट और एंटी इनकम्बेंसी इतनी ज़्यादा हो कि वो लोग जो है उदासीन हो गए हों, जो लोग जो लोग भाजपा की तरफ जाने की बात सोचते हों, तो वो कहीं ना कहीं आ, बिल्कुल अपने तरीके को अलग कर लिया हो। तो ये इतना नंबर जो पूरे देश में दिख रहा है या पूरे अलग अलग फेज में हर जगह दिख रहा है, वो नंबर कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों की ओर इशारा करता है। लेकिन ये एक्चुअल में है चीज़ क्या, वो नतीजों के बाद ही पता चलेगा और इसका किसको कितना फ़ायदा हुआ है ये भी तय तभी हो पाएगा।
बिल्कुल, अभी कह पाना बहुत मुश्किल है कि ये किसके पक्ष में जा रहा है और किसके पक्ष में नहीं जा रहा है, अभी ये तस्वीर साफ नहीं है। और अभी आपने सुना अखिलेश यादव ने कहा कि बहुत सारी जगह पे फर्जी वोटिंग हुई है, तो इस बारे में बातचीत करने के लिए अनूप मिश्रा जुड़ रहे हैं हमारे साथ। अनूप, बताइए।
देखिए ममता, आपको बता दें, फर्जी वोटिंग की बात जिस तरीके से कही जा रही है, ऐसा तमाम जगहों से सूचना आ भी रही है। बात की जाए चाहे बरेली की हो, चाहे आंवला की हो, बदायूं की हो, तमाम जगह से इस तरीके की बातें आई हैं। और खासतौर से एक ये भी आरोप लगाया जा रहा है जो मुस्लिम समुदाय और यादव समुदाय के लोग हैं उनके वोट काट दिए गए हैं या उनको किसी न किसी तरीके से उन पर दबाव डाला जा रहा है, उनको घरों से निकलने नहीं दिया जा रहा है, पुलिस भेजी जा रही है। तो कहीं ना कहीं इस तरीके के आरोप लग रहे हैं। हालांकि अभी तक इस तरीके के लोग सामने नहीं आए हैं जिन्होंने अपनी बात कही हो कि साहब मेरा वोट काट दिया जा रहा, मुझे जाने नहीं दिया जा रहा, फर्जी वोटिंग। नेता जरूर इस तरीके का आरोप लगा रहे हैं। और फिलहाल अगर हम समाजवादी पार्टी की बात कहें तो सबसे मजबूत उत्तर प्रदेश में वो मानी जा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी का जो कांग्रेस से गठबंधन हुआ है उससे कहीं ना कहीं कांग्रेस को फायदा होता नजर आ रहा है। समाजवादी पार्टी ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। हम बरेली की बात कर लें, मैनपुरी की बात कर लें, कहीं की भी बात कर लें, तो वोटिंग परसेंटेज जो है उसकी बात करें तो वोटिंग परसेंटेज जो कम जा रहा है उससे कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि नुकसान इससे भारतीय जनता पार्टी को हो रहा है। अब अगर हम बदायूं की बात करें तो बदायूं में भी यही स्थिति है कि लगातार जो आदित्य के समर्थन में वोट बैंक वोटिंग हुई है और आपके गुन्नौर में, सहसवान में, तमाम ऐसी जगह है जहां पर सबसे ज्यादा जो है मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, यादव समुदाय के लोग हैं, तो ये माना जाता है कि वहां पर काफी मजबूत है आ, समाजवादी पार्टी। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को बरेली का, अगर बरेली मंडल की बात करें तो वो गढ़ बचाना भी मुश्किल है उनके लिए, क्योंकि उनके लिए चुनौती है। उनको पांचों सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में थी और इस बार उनको ये सीटें बचाना मुश्किल है। इस तरीके से अखिलेश यादव ने जो आरोप लगाए हैं, साफ जाहिर हो रहा है कि कहीं ना कहीं बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा तो है। और जो वोटिंग, जो फर्जी वोटिंग की बात है तो बीजेपी भी हो चाहे कांग्रेस हो, कोई भी हो, सभी लोग साम दाम दंड भेद अपना रहे हैं। चाहे वो आप देखिए जिस तरीके से जौनपुर में टिकट काट दिया गया, धनंजय सिंह ने टिकट वापस बात नहीं, चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, तो ये माना जा रहा है कि बीजेपी ने ठान लिया है उसको हर हालत में यूपी की अस्सी की अस्सी सीटों पर कब्जा करना है, इसीलिए वो चार सौ पार का नारा दे रही है। तो कहीं ना कहीं ये उनकी कोशिश है कि कुछ भी हो, साम दाम दंड भेद कुछ भी अपना के, चाहे हिंदू मुस्लिम की बात करनी हो, चाहे मंगलसूत्र की बात करनी हो, राम मंदिर की बात करनी हो, तीन सौ सत्तर की बात करनी हो, लेकिन उनको हर कीमत पर चाहिए चार सौ पार का जो नारा दे रहे हैं, अस्सी की अस्सी सीटें। खासतौर से हिंदी बेल्ट की बात की जाए तो हिंदी बेल्ट में कि बीजेपी ज्यादा मजबूत मानी जाती है, उधर साउथ और नॉर्थ ईस्ट में बीजेपी इतनी मजबूत नहीं है, तो उनकी पूरी फोकस उनका उत्तर प्रदेश पे है, उत्तराखंड पर है और जो हिंदी भाषी राज्य है वहां पर है कि किसी भी तरीके से वो इन सीटों पर कब्जा कर ले, इन सीटों से, इन सीटों के जरिए ही वो प्रधानमंत्री तीसरी बार नरेंद्र मोदी बन सके। तो ये पूरा एक जो सिनेरियो निकल कर आया है, तो अभी तक की अगर वोटिंग परसेंटेज की बात की जाए तो वोटिंग परसेंटेज भी काफी कम है। अभी पच्चीस परसेंट वोटिंग हुई है, ग्यारह बज चुके हैं, सुबह का वक्त, सुबह सात बजे से लगातार वोटिंग हो रही है। तो जो वोटिंग लोग वोट डालने को कम निकल रहे हैं, कहीं ना कहीं ये चिंताजनक बात है और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए भी चिंता की बात है।
जो ये अपील चुनाव आयोग की तरफ से की गई, सरकार की तरफ से लगातार अपील की गई कि लोग वोट डालने निकलें, सुविधाएं हैं, क्या ग्राउंड पर आपको सुविधाएं या फिर लोगों की अपील जो की गई थी लोगों से, वो अपील का असर होता दिखा है या अभी भी आगे पिक्चर ऐसी ही रहने वाली है?
देखिए, सुविधाओं की अगर बात की जाए तो चुनाव आयोग जिस तरीके से पहले बाइक हो, टैक्सी हो, हर चीज से जाने की सुविधा है, इस तरीके की कोई दिक्कत नहीं है। पिंक बूथ बनाए गए हैं, वेंटिलेटर, इसके अलावा व्हील चेयर की भी सुविधा की गई है, लेकिन जो वोटर है वो कम निकल रहा है। इसके पीछे पता नहीं क्या वजह है। साइलेंट जो वोटर है वो अपनी खुलकर बात भी नहीं कह रहा है, कहीं ना कहीं घुमा फिरा के वो अपनी बात को रख रहा है। तो जो चुनाव आयोग के जो लगातार जो उनकी कोशिशें थी वो नाकाम साबित होती दिखाई दे रही है। यही वजह है कि जिस तरीके से वोटिंग होनी चाहिए थी, जिस तरीके से ज्यादा से ज्यादा वोटिंग होनी चाहिए थी, वो नहीं हो रही है और इसका जो नुकसान या खामियाजा है वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी उनको साफ नजर आ रहा है। कि तीसरे चरण का चुनाव है, दो चरणों में जिस तरीके से कम हुई वोटिंग, उसके बाद तीसरे चरण में उम्मीद जताई जा रही थी कि इस बार वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगी। चुनाव आयोग भी कह रहा था कि हम पूरा प्रयास कर रहे हैं वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने का, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। वोटिंग परसेंटेज लगातार कम हो रही है। हालांकि जो जनप्रतिनिधि है, जो नेता है, जो प्रत्याशी है, वो जगह जगह जा रहे हैं, पार्टी के नेता जगह जगह जा रहे हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो अधिक से अधिक वोट करें, लेकिन उसका असर जो है वो नहीं दिखाई पड़ रहा।
बिल्कुल, देखिए ये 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 बहुत चौंकाने वाली बात है, क्योंकि लगातार जिस तरह से अपील हो रही है और चुनाव आयोग कह रहा है, उसके बावजूद भी नहीं इस तरह का असर दिखना, ये अपने आप में हैरान करने वाला है कि आखिरकार क्या होने वाला है।
ये शिवेंद्र, जैसे ई वी एम की अभी बात हुई तो ई वी एम पहली बार ऐसा नहीं है कि जब ई वी एम को दोष दिया जा रहा हो। इस बार तो चुनाव आयोग ने बड़े ही शायराना अंदाज में बोला भी था कि अपनी हार का ठीकरा जो है ई वी एम पर ना फोड़ें, लेकिन अभी फिर से अभी तीसरे चरण का चुनाव हो रहा है और अभी से ये आप इसे जो भी कहिए, आरोप कहिए या ये कहा जाने लगा कि ई वी एम की गलती है, कहीं ना कहीं ये वोट काटे जा रहे हैं और कहीं ना कहीं ये धांधली हो रही है।
तो जिस तरह से अखिलेश यादव और डिंपल यादव दोनों लोगों ने कहा कि ये लोकतंत्र का महापर्व है और बीजेपी के ऊपर आरोप लगाया है, अगर दो चार जगह भी हो रहा है तो फिर उस व्यवस्था पर तो सवाल है ही जिसकी बात चुनाव आयोग करता है कि ई वी एम में सुरक्षा है, या फिर जो पहले बैलेट वाले सिस्टम थे उनमें होता था बदमाशी, लोग वोट लूट लेते थे या फिर कब्जा कर लेते थे, टेम्पर कर देते थे। तो ये तो प्रशासन को देखने की बात है, लेकिन ये जो छोटी